Hello friends, welcome to the video. और आज की इस Video में हम class ninth mathematics chapter number two polynomial को कंटिन्यू करेंगे। और इस Video में हम देखेंगे Algebraic Identities, जो कि इस चैप्टर का बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट है। Algebraic Identities class ninth ही नहीं, क्लास टेंथ, इलेवेंथ, ट्वेल्थ, आप किसी भी एग्ज़ाम की प्रिपरेशन करें, चाहे वो बैंक हो, रेलवे हो, कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम हो, हर जगह ये Algebraic Identities यूज़ होती हैं। तो ये Algebraic Identities आपको लर्न करना बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि इनका यूज़ मैथ्स के अंदर कई जगह होता है। ठीक है, हम Algebraic Identities के साथ एक्सरसाइज नंबर 2.5 को भी सॉल्व करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं Algebraic Identities. तो आइडेंटिटी नंबर वन है हमारी x प्लस वाई का whole square is equal to x square plus two x y plus of y square. ठीक है, तो यहाँ पर हमने वेरिएबल x और y को यूज़ करते हुए ये आइडेंटिटी लिखी है। कई जगह a प्लस बी का होल स्क्वायर भी आपको देखने को मिलेगा, तो उससे कंफ्यूज होने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ वेरिएबल का ही डिफरेंस है, बाकी आइडेंटिटी का मीनिंग वही है। ओके, अब इसे हम Algebraic Identities क्यों कहते हैं, इसे इक्वेशन क्यों नहीं कहते? इसका सिंपल सा कॉन्सेप्ट है कि आइडेंटिटीज़ के अंदर हम x और y की कुछ भी वैल्यू रखें, कोई भी वैल्यू रखें, एल एच एस और आर एच एस में हमेशा दोनों के दोनों आपस में इक्वल ही आएंगे, इसलिए इस टाइप के इक्वेशन को हम आइडेंटिटीज़ कहते हैं। जबकि सारी इक्वेशन इस तरह का रूल फॉलो करें ये ज़रूरी नहीं है, बट आइडेंटिटीज़ के केस में हमेशा हमको रिजल्ट सेम ही मिलेगा, आप ध्यान रखिएगा। ठीक है, इसीलिए इनको Algebraic Identities कहा जाता है। तो आइडेंटिटी नंबर वन है हमारी, जो कि बहुत कॉमन है, कई जगह यूज़ की जाती है। हमने प्रीवियस Video में भी इसके मदद से कई सारे क्वेश्चंस को सॉल्व किया है। ओके, तो आइडेंटिटी नंबर वन हमारी ये रही। आइडेंटिटी नंबर टू है, अगर सिंपल हम यहाँ पर प्लस की जगह माइनस का साइन ये ले लें, जैसे यहाँ पर ये हमने माइनस का साइन लिया है, तो ये हो गया x माइनस वाई का होल स्क्वायर, जो कि होगा x square minus two x y plus of y square. ठीक है, क्योंकि सेकेंड टर्म को हम देखें तो यहाँ पर जो साइन है वो माइनस का है, वो इसलिए है क्योंकि यहाँ पर y नेगेटिव है और y की यहाँ पावर वन है, इसलिए एक ऑड नंबर होने के कारण ये साइन जो आया वो नेगेटिव का ही आया है। तो आपको इसी तरह इसको याद रखना है कि अगर x प्लस वाई के होल स्क्वायर की बात की जाए तो पूरा जो एक्सप्रेशन होता है, इसका एक्सपेंशन जो भी होता है वो पॉजिटिव रहता है, और जबकि x माइनस वाई के होल स्क्वायर की बात की जाए तो बीच का जो टर्म है हमारा मिडिल टर्म, जहाँ पर y और x दोनों की पावर वन है, वो टर्म नेगेटिव होता है। ओके, तो ये याद रखने वाली बात है, क्योंकि यही कन्फ्यूज़न होता है, अगर हमने आइडेंटिटी सही यूज़ नहीं की तो हमारा रिजल्ट भी सही नहीं आएगा। ओके, आइडेंटिटी नंबर थ्री है हमारी x square minus y square, again बहुत कॉमन आइडेंटिटी है, कई जगह यूज़ की जाती है, जो कि होती है x plus y into x minus y. Okay, बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये भी एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से।
Identity number fourth, x plus a into x plus b, इसको हम लिख सकते हैं x square plus x into a plus b plus of a b. Okay, ये अगर हम यहाँ पर सिंपल मल्टीप्लिकेशन करें तो x का x के साथ मल्टीप्लिकेशन होके होगा एक्स स्क्वायर, फिर हमको मिलेगा ए एक्स, फिर हमको मिलेगा बी एक्स, फिर मिलेगा हमको ए बी। तो ए एक्स और बी एक्स में से हमने सिंपल यहाँ पर एक्स को कॉमन ले लिया है, ठीक है। तो इस आइडेंटिटी का भी हमको काफ़ी यूज़ है। अभी एक्सरसाइज को सॉल्व करने के लिए हमको इस आइडेंटिटी की काफ़ी ज़रूरत पड़ेगी। ओके, आइडेंटिटी नंबर फिफ्थ है हमारी x plus y plus z का होल स्क्वायर, जो कि होती है x square plus y square plus z square plus two times of x y plus two times of y z plus two times of z x. Okay, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट आइडेंटिटीज़ है, ठीक है। अब इस आइडेंटिटी में कई बार हमको यहाँ पर y नेगेटिव मिल सकता है, z नेगेटिव मिल सकता है या x नेगेटिव मिल सकता है, ठीक है। तो इसमें टेंशन वाली कोई बात नहीं है। फर्स्ट थ्री टर्म्स तो पॉजिटिव ही होंगे क्योंकि इनका अपन स्क्वायर कर रहे हैं, है ना। अगर y या z कोई नेगेटिव भी हुआ तो ये तीनों टर्म्स यहाँ पर पॉजिटिव ही रहेंगे। अब इफेक्ट पड़ेगा इन टर्म्स पे। अगर y नेगेटिव हुआ तो हमारे पास जो ये टू एक्स वाई है हमको ये नेगेटिव बनेगा और टू वाई जेड हमको ये टर्म भी नेगेटिव बनेगा क्योंकि यहाँ पर y नेगेटिव है। बाकी एक्स जेड तो पॉजिटिव है तो ये भी पॉजिटिव ही रहेगा। अगर इसी तरह z अगर यहाँ नेगेटिव होता है तो ये तीनों टर्म तो पॉजिटिव रहेंगे, जबकि जहाँ पर z आ रहा है, जिन टर्म में z आ रहा है सिंगल z, वो टर्म्स नेगेटिव के हो जाएंगे। तो ये टू वाई जेड नेगेटिव हो जाएगा, टू एक्स जेड भी नेगेटिव हो जाएगा। इसी तरह अगर x नेगेटिव हुआ तो ये तीनों टर्म्स तो हमको पॉजिटिव ही मिलना है, और जहाँ पर सिंगल x है, जहाँ पर x की पावर वन है, वो टर्म यहाँ पर नेगेटिव हो जाएगा, जैसे कि टू एक्स वाई नेगेटिव हो जाएगा और टू वाई जेड एक्स भी नेगेटिव हो जाएगा, ठीक है। अगर यहाँ पर इन तीनों में से एक्स वाई जेड में से कोई दो टर्म नेगेटिव हुए, जैसे फॉर एग्जांपल वाई और जेड नेगेटिव हुए, ठीक है, तो वाई और जेड नेगेटिव होने पर ये तीनों टर्म्स तो हमें हमें अभी भी पॉजिटिव ही मिलेंगे, और नेक्स्ट जो हमको ये मिल रहा है एक्स वाई, यहाँ पर सिंगल वाई आ रहा है, जेड नहीं आ रहा है, तो एक्स पॉजिटिव है जबकि वाई नेगेटिव है, इसलिए ये टर्म यहाँ पर नेगेटिव होगा। वाई जेड यहाँ पर दोनों ही नेगेटिव है तो नेगेटिव नेगेटिव मिलकर पॉजिटिव हो जाएंगे, तो इसलिए ये टर्म पॉजिटिव मिलेगा। और लास्ट टू जेड एक्स, क्योंकि यहाँ पर z सिंगल है जो कि नेगेटिव है, तो ये भी नेगेटिव मिलेगा। तो इस तरह जो हमारी आइडेंटिटी नंबर फिफ्थ है इसके कई सारे फॉर्म हो सकते हैं, ठीक है। तो हमको यहाँ पर प्लस माइनस से कोई कन्फ्यूजन क्रिएट नहीं करना है, सिंपल हमको ध्यान ये देना है कि जो टर्म नेगेटिव का है वही यहाँ पर नेगेटिव का होगा, ठीक है। इन लास्ट थ्री टर्म्स में फर्स्ट थ्री टर्म्स तो ऑलवेज पॉजिटिव ही होंगे। Is it clear? अब नेक्स्ट आइडेंटिटी देखते हैं, आइडेंटिटी नंबर सिक्स जो कि है एक्स प्लस वाई का होल क्यूब, ठीक है। इसे हम लिख सकते हैं x cube plus y cube plus of three x y into x plus of y, ठीक है। एक्चुअल में इस आइडेंटिटी का जो एक्सपेंशन है वो ये वाला होता है, जो कि है x cube plus y cube plus three x square plus y, sorry three x square into y plus three y square into x.
जो कि बाइनोमियल थ्योरम की मदद से किया जाता है। इवन यहाँ पर कई सारी आइडेंटिटीज़ हैं, या हम कहें लगभग सारी ही आइडेंटिटीज़ का जो प्रूफ है वो बाइनोमियल थ्योरम से किया जाता है। अभी हम बाइनोमियल थ्योरम तो नहीं पढ़ रहे हैं क्योंकि ये जो टॉपिक है वो क्लास इलेवन का है। अभी हमको सिर्फ आइडेंटिटीज़ को लर्न करना है, इसलिए हम इन आइडेंटिटीज़ को लिख रहे हैं। Is it clear? तो x प्लस वाई के होल क्यूब की आइडेंटिटी का जो एग्जैक्ट एक्सपेंशन होता है वो ये वाला होता है, जो कि है x cube plus y cube plus three x square y plus three y x, ठीक है। और यहाँ पर हमने इन दोनों ही टर्म से अगर थ्री एक्स वाई को कॉमन ले लें तो वो आइडेंटिटी कुछ इस फॉर्म में कन्वर्ट हो जाती है, ठीक है। और जब हमको इस आइडेंटिटी को अप्लाई करना होता है तो हम इन दोनों ही फॉर्म में से किसी का भी यूज़ कर सकते हैं। ओके, अब देखिए यहाँ पर एक्स और वाई दोनों के दोनों यहाँ पर पॉजिटिव थे, हो सकता है दोनों में से कोई एक नेगेटिव हो। जैसे आइडेंटिटी नंबर सेवन थे हमारी एक्स माइनस वाई का होल क्यूब, यहाँ पर वाई अब नेगेटिव हो गया, ठीक है, क्योंकि वाई की पावर यहाँ पर ऑड नंबर भी है और इवन नंबर भी है। तो जहाँ पर y की पावर ऑड नंबर होगी वो टर्म हमारा नेगेटिव होगा, और बाकी जहाँ पर y हम की पावर एक इवन नंबर होगी वो टर्म हमारा पॉजिटिव होगा। तो देखिए जो इसका एक्सपेंशन है वो ये है x cube minus y cube, क्योंकि y यहाँ नेगेटिव है और y की पावर यहाँ पर थ्री है जो कि एक नेगेटिव नंबर है, इसलिए ये नेगेटिव आया, ठीक है। यहाँ पर y की पावर वन है जो कि एक ऑड नंबर है, तो इसलिए ये टर्म भी नेगेटिव आया। जबकि यहाँ पर हम देखें y की पावर एक इवन नंबर है, इसलिए ये टर्म हमारा जो है वो पॉजिटिव बन गया, ठीक है। इसी तरह x भी यहाँ नेगेटिव हो सकता है, तो उससे भी हमको कोई फ़र्क नहीं पड़ना है, ठीक है। अगर x और y दोनों के दोनों ही नेगेटिव है तो हम माइनस का साइन को ओवरऑल कॉमन ले सकते हैं, तो बाहर आ जाएगा माइनस और वापस अगेन हमारे पास यही वाली आइडेंटिटी बन जाएगी जो कि है x प्लस वाई का whole cube. Is it clear? But आपको इन आइडेंटिटीज़ को समझते हुए अच्छे से लर्न करना बहुत ही ज़रूरी है, अदरवाइज़ हमको प्रॉब्लम सॉल्व करने में काफ़ी डिफ़िकल्टीज हो सकती है। नेक्स्ट आइडेंटिटीज़ देखते हैं जो कि है x cube plus y cube plus z cube minus three times of x y z. इसको हम लिख सकते हैं x plus y plus z into x square plus y square plus z square minus x y minus y z minus of z x, जो कि मिलती जुलती है आइडेंटिटी नंबर फिफ्थ से, ठीक है। इसका जो एक्सपेंशन है वो भी कुछ इसी तरह है, बस बट यहाँ पर जो एक्स वाई वाई जेड और जेड एक्स के जो कोफिशिएंट यहाँ पे टू है, यहाँ पे टू नहीं है, उनकी जगह जो ये टर्म है वो नेगेटिव है। ओके, तो ये आइडेंटिटीज़ भी आपको लर्न करनी है। नेक्स्ट है हमारी a cube minus of b cube. Okay, इसे हम लिख सकते हैं a minus b into a square plus a b plus of b square. इसी से मिलती जुलती एक आइडेंटिटीज और होती है हमारी आइडेंटिटी नंबर टेन जो कि a cube plus of b cube, ठीक है, जो कि होती है a plus b into a square minus a b plus of b square. इन दोनों ही आइडेंटिटीज़ में देखें तो सिर्फ एक माइनस का ही फ़र्क है। तो आप याद रखने के लिए ध्यान रखें कि अगर माइनस का साइन आ रहा है तो जो फर्स्ट टर्म है, फर्स्ट फैक्टर है हमारा ए माइनस बी वाला, ए बी वाला, यहाँ पर माइनस का साइन आएगा और जहाँ पर जो फैक्टर के अंदर थ्री टर्म्स हैं वो तीनों के तीनों पॉजिटिव होंगे। ऐसा कुछ हम याद रखने के लिए ऐसा कुछ कॉन्सेप्ट बना सकते हैं।
ठीक है, जबकि a cube plus b cube के अंदर जबकि दोनों ही टर्म पॉजिटिव हैं तो उसका जो फर्स्ट फैक्टर है जहाँ पर ए बी है वो पॉजिटिव है, और जहाँ पर जो सेकंड फैक्टर है जहाँ पर थ्री टर्म्स है उसका मिडिल टर्म जहाँ पर ए और बी ही है सिंगल वो नेगेटिव आएगा। ठीक है, तो आपको इस तरह इन आइडेंटिटीज़ को याद रखना होगा, और अगर याद रखने में आपको प्रॉब्लम आती है तो आप इनको फोर फाइव टाइम्स लिख लिख कर देखें, क्योंकि याद करना तो ज़रूरी है, बिना याद किए बिना हम इसकी एक्सरसाइज सॉल्व नहीं कर सकते या इस पे बेस्ड जो प्रॉब्लम्स हैं वो सॉल्व नहीं कर सकते। ठीक है, तो ये कुछ आइडेंटिटीज़ हैं जो कि इस एक्सरसाइज में काम आएंगी, तो हमने यहाँ पे नोट कर लिया है। और भी कई सारी Algebraic Identities होती हैं तो उनका भी हमको यूज़ नहीं है, तो इसलिए हम उनको अभी यहाँ नहीं नोट कर रहे हैं। Is it clear? आप इन आइडेंटिटीज़ को अच्छे से लिख लीजिए और लर्न कीजिए, क्योंकि ये आइडेंटिटीज़ बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ओके, नाइन्थ में ही नहीं ओवरऑल मैथ्स में ये आइडेंटिटीज़ इंपॉर्टेंट है। तो चलिए अब हम एक्सरसाइज को सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन है हमारा, use suitable identities to find the following products. ठीक है, अब हमको यहाँ पर आइडेंटिटी का यूज़ करके इनका प्रोडक्ट को फाइंड करना है। इस क्वेश्चन में ये हमारे पास टोटल फाइव केसेस हैं, तो हम वन बाय वन इनको सॉल्व करते हैं। ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर वन में अगर हम देखें केस नंबर वन को, यहाँ पर हमको गिवन है x plus four into x plus ten. तो ये जो एक्सप्रेशन है इसको अगर हम ध्यान से देखें तो हमको कुछ इस तरह दिखेगा। अगर हम इसको रीड करना चाहें कि x plus a into x plus b, जो कि आइडेंटिटी नंबर हमने फोर अभी लर्न की है, तो यहाँ पर आइडेंटिटी नंबर फोर का यूज़ किया जाएगा। तो आइडेंटिटी नंबर फोर थी हमारी x plus a into x plus b is equal to x square plus of x into a plus b plus of a b. तो इस आइडेंटिटी की मदद से हम क्वेश्चन नंबर वन के केस नंबर वन को सॉल्व करेंगे। ओके, तो यहाँ पर x के प्लेस पर तो x है, जबकि a के प्लेस पर है हमारे पास फोर और b के प्लेस पर है हमारे पास टेन। ओके, तो ये हो गया हमारा x plus four into x plus of ten, right. तो इस आइडेंटिटी की मदद से हम इसको सॉल्व करके लिखना चाहें तो हम लिखेंगे एक्स स्क्वायर, तो जो कि है x के प्लेस पे x ही है, तो यहाँ पर एक्स स्क्वायर हो जाएगा प्लस ऑफ और x बाहर है, ठीक है, x बाहर है, अंदर होगा a प्लस बी, तो a के प्लेस पे है फोर और b के प्लेस पे है टेन, तो टेन प्लस फोर हो जाएगा हमारा fourteen plus of a into b. Okay, plus of a into b, a है हमारा फोर और b है टेन, तो टेन फोर ज़ा हो गया हमारा फोर्टी। तो इस तरह इसका आंसर हो गया x square plus fourteen x plus of fourteen. ठीक है, क्वेश्चन नंबर सेकंड को हम देखें जो कि है question number two, sorry case number two इसका x plus eight into x minus of ten. Okay, इसको भी हम आइडेंटिटी नंबर फोर से कंपेयर करते हैं, तो ए के प्लेस पर है हमारे पास एट और बी के प्लेस पर है हमारे पास टेन, तो टेन है बी के प्लेस पर और एट है ए के प्लेस पर। ठीक है, तो इसको भी हम आइडेंटिटी की मदद से डायरेक्ट ओपन कर सकते हैं, तो ये हो जाएगा x square X square plus of एक एक्स बाहर आएगा इंटू ए प्लस बी, तो ए यहाँ एट है और बी के प्लेस में माइनस टेन है, तो एट माइनस टेन हो जाएगा minus of two into A into B, B negative का है और ए पॉजिटिव का है, तो टेन एट ज़ा हो गया एट्टी, जो कि होगा नेगेटिव का, ठीक है, जो कि होगा नेगेटिव का। तो इसका आंसर फाइनल हो ऐसा हो गया, ये हो गया x square minus of two x minus of eighty. Okay, तो इसको भी हमने आइडेंटिटी की मदद से सॉल्व कर लिया है, राइट। अब केस नंबर थर्ड को हम देखें, जो कि है हमारे पास case number third, three x plus four into three x minus of five. Okay, इसको भी हम कंपेयर करें तो x के प्लेस पर हमको गिवन है थ्री एक्स, ठीक है, x के प्लेस पर हमको गिवन है थ्री एक्स, ए के प्लेस पे गिवन है हमको फोर और बी के प्लेस पे गिवन है हमको माइनस ऑफ फाइव। तो हम डायरेक्ट आइडेंटिटी अप्लाई करें, आइडेंटिटी नंबर फोर जो कि होती है एक्स स्क्वायर, तो एक्स के प्लेस पे थ्री एक्स, तो थ्री एक्स का स्क्वायर, ओके, थ्री एक्स का स्क्वायर प्लस ऑफ, फिर आता है हमारा x इस आइडेंटिटी में, तो x के प्लेस पे यहाँ पर है हमारे पास थ्री एक्स, तो हम यहाँ यूज़ करेंगे three x into A plus B, A के प्लेस पे फोर, बी के प्लेस पे है minus of five, right, plus of A into B, तो ए के प्लेस पे फोर और बी के प्लेस पे है माइनस ऑफ फाइव। देन इसको हमको आगे सॉल्व करना है, ठीक है। तो थ्री का स्क्वायर हो गया नाइन एक्स स्क्वायर, यहाँ पर फोर माइनस फाइव ये हो गया माइनस वन, माइनस वन का यहाँ मल्टीप्लिकेशन होकर ये हो जाएगा माइनस थ्री एक्स और ये माइनस प्लस माइनस हो जाएगा फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी। तो इस तरह आइडेंटिटी का यूज़ करके हमने इसका भी आंसर निकाल लिया है। अब केस नंबर फोर्थ है हमारा y square, case number fourth, y square plus of three by two into y square minus three by two, ठीक। अब इस केस के अंदर हम आइडेंटिटी नंबर फोर्थ को यूज़ नहीं कर सकते। क्यों नहीं कर सकते? क्योंकि यहाँ पर ए और बी की जो वैल्यू है वो सेम ही है, यहाँ पर ए और बी डिफरेंट नहीं है। तो यहाँ पर अगर हम देखें जो वाई स्क्वायर है फर्स्ट टर्म दोनों ही फैक्टर का सेम है और थ्री बाई टू दोनों ही फैक्टर का ये भी सेम है। तो यहाँ पर आइडेंटिटी हमारी बन रही है x minus sorry x plus A into x minus A, जो कि होती है x square minus of y square की, ठीक है। इसको हम लिख सकते हैं x plus y into x minus y. यहाँ पर दोनों ही फैक्टर का फर्स्ट टर्म जो कि है एक्स सेम है, सेकंड टर्म वाई जो कि अगेन सेम है, बस इनका मैग्नीट्यूड डिफरेंट है, एक पॉजिटिव का है तो एक दूसरा नेगेटिव का है। तो आइडेंटिटी नंबर थ्री का यूज़ करके इस केस नंबर फोर्थ को हमको सॉल्व करना होगा। तो x के प्लेस पे यहाँ पर वाई स्क्वायर और y के प्लेस पर है थ्री बाई टू, ठीक है। तो हम इसको लिख सकते हैं एक्स स्क्वायर, मतलब जो ये टर्म है हमारी वाई स्क्वायर इसका स्क्वायर, ओके, क्योंकि x के प्लेस पे हमको गिवन है वाई स्क्वायर, तो ये हो जाएगा वाई स्क्वायर का whole square, right, minus of y, y के प्लेस पे गिवन है हमको थ्री बाई टू, तो थ्री बाई टू का square. Is that clear? तो इस तरह हमने इसका भी आपस में मल्टीप्लिकेशन कर लिया है यूजिंग आइडेंटिटी। तो इस तरह हमको समझ में आ रहा है कि आइडेंटिटी हमारे लिए बहुत ही ज़रूरी है, राइट। और इनको अगर हमने अच्छे से याद नहीं किया तो रॉन्ग होने के भी चांसेस काफ़ी हैं, राइट। अब इसी तरह हम क्वेश्चन केस नंबर फिफ्थ को भी देखते हैं, जो कि है three minus two x into three plus two x, ठीक। अब यहाँ पर भी हम देखें जो फैक्टर का फर्स्ट टर्म है थ्री दोनों जगह सेम है, और फैक्टर के जो सेकंड टर्म है टू एक्स, टू एक्स ये भी अगेन सेम है, बस यहाँ पर मैग्नीट्यूड का डिफरेंस। तो अगेन यहाँ पर आइडेंटिटी नंबर थ्री ही यूज़ की जाएगी, आइडेंटिटी नंबर फोर्थ का यूज़ हम यहाँ नहीं कर सकते, राइट। तो हम इसको अप्लाई करते हैं, एक्स के प्लेस पे हमको गिवन है यहाँ थ्री, तो ये हो जाएगा थ्री का स्क्वायर माइनस ऑफ वाई के प्लेस पे गिवन है टू एक्स, तो टू एक्स का स्क्वायर, ठीक है। या इसे हम सॉल्व करके लिख सकते हैं थ्री का स्क्वायर नाइन माइनस टू का स्क्वायर फोर एक्स स्क्वायर, ठीक। तो ये हमारा आंसर है। इसी तरह हम इसको भी आगे सॉल्व कर सकते हैं, स्क्वायरिंग भी कर सकते हैं। तो ये हो जाएगा हमारा y to the power four minus three का स्क्वायर नाइन और टू का square four. Is that clear? Question number one clear है आपको, जिसको हमने आइडेंटिटी की मदद से ही सॉल्व किया है। अब आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर टू है evaluate the following products without multiplying directly, okay. और इसमें हमको ये कुछ केसेस गिवन है। अब यहाँ पर इन नंबर्स को हमको डायरेक्ट मल्टीप्लाई नहीं करना है, हमको यहाँ पर आइडेंटिटी की मदद से ही इनका प्रोडक्ट फाइंड आउट करना है, ठीक है। तो देखिए हम वन बाय वन इनको सॉल्व करते हैं। तो केस नंबर वन है हमारा one zero three into one zero seven, तो one zero three into one zero seven, ठीक है। अब देखिए वन ज़ीरो थ्री को मैं लिख सकता हूँ हंड्रेड प्लस ऑफ थ्री, इसी तरह वन हंड्रेड सेवन को मैं लिख सकता हूँ हंड्रेड प्लस ऑफ सेवन, ठीक है। अब इस फॉर्म में लिखने से फ़ायदा हमारा ये हुआ कि हम यहाँ पर अब आइडेंटिटी को अप्लाई कर सकते हैं। अब हम इस क्वेश्चन को अच्छे से देखें तो हंड्रेड दोनों ही जगह है, तो हम इसको एक्स मान सकते हैं, और यहाँ पर हमको थ्री गिवन है तो ये हमारा ए हो जाएगा, सेवन को हम बोलें बी, तो x plus a x plus b वाली आइडेंटिटी हम यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं, जो कि होती है x square plus x into a plus b plus of a into b, जो कि फोर्थ नंबर वाली हमारी आइडेंटिटी है। हम तो उसको हम उसका यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। तो हंड्रेड हमारे एक्स के प्लेस पर है तो हंड्रेड का स्क्वायर, क्योंकि वो होती है एक्स स्क्वायर, एक्स के प्लेस पे यहाँ पर हंड्रेड है तो hundred square plus of x, x के प्लेस पे hundred into x into a plus b, तो ए है हमारा थ्री और बी है हमारे यहाँ पर सेवन, तो three plus seven plus of three into seven, right. अब इसे आगे हम सॉल्व करते हैं तो हंड्रेड का स्क्वायर, अब देखिए हंड्रेड का स्क्वायर या थाउजेंड का स्क्वायर या वन लाख का स्क्वायर या स्क्वायर की जगह कोई भी नंबर, यहाँ पे थ्री हंड्रेड की पावर थ्री हो, हंड्रेड की पावर फोर हो, अब उसका स्क्वायर या पावर थ्री फोर किस तरह मैं याद रखता हूँ आप भी देख लीजिए, अगर आपको कन्वीनियंट लगे तो आप भी इस तरह याद रख सकते हैं इसको।
ठीक है, अब मुझे यहाँ पर हंड्रेड का स्क्वायर का निकालना है, तो हंड्रेड के अंदर मैं देखूँ तो यहाँ पर दो ज़ीरो हैं, वन टू। ठीक है, अब टू का मल्टीप्लिकेशन मैं पावर के साथ कर दूंगा। अब यहाँ पर पावर टू है तो मैं टू के साथ करूँगा, अगर यहाँ थ्री होती तो मैं टू का मल्टीप्लिकेशन थ्री के साथ करता, तो टू का मल्टीप्लिकेशन मैंने टू के साथ किया तो हो जाएगा फोर। तो सिंपल वन के बाद फोर ज़ीरो लगा दो, राइट, जो कि हंड्रेड का स्क्वायर होगा। ठीक है, अगर इसी तरह यहाँ पे क्यू होता तो टू का मल्टीप्लिकेशन मैं थ्री के साथ करता तो थ्री टू जा होता सिक्स, तो वन के बाद सिक्स जीरो मैं यहाँ पे यूज़ करता। ओके, मैं इस तरह इनका स्क्वायर या क्यूब याद रखता हूँ, आपको जो भी बेटर लगे आप यूज़ कर सकते हैं। ठीक है, अब यहाँ पर थ्री प्लस सेवन हो गया टेन, और टेन इंटू हंड्रेड हो गया वन थाउजेंड, तो ये हो गया हमारा one thousand plus of seven three ज़ा ट्वेंटी वन। ठीक, अब इन नंबर्स को हमको आपस में ऐड करना है, ऐड करने पर हमारा फाइनल आंसर आ जाएगा। ठीक है, अब यहाँ पर यूनिट प्लेस देखिए तो ये है हमारे पास वन, यहाँ पर है ज़ीरो और यहाँ पर है ज़ीरो, तो वन प्लस ज़ीरो प्लस ज़ीरो हो गया यहाँ पर वन। ठीक, टेंस प्लेस प्लेस पर देखिए तो ये है टू, यहाँ पर है ज़ीरो, यहाँ पर भी है ज़ीरो, तो टू प्लस ज़ीरो प्लस ज़ीरो हो गया टू। ठीक है, अब ये नंबर कंप्लीट ऐड हो चुका है, बचा ये दो डिजिट्स, तो यहाँ पे ज़ीरो है तो इस ज़ीरो के साथ ज़ीरो को ऐड करेंगे तो आएगा ज़ीरो। ठीक है, अब वन को इस ज़ीरो के साथ ऐड करूँगा तो आएगा वन, और एट लास्ट बचा मेरा वन, राइट। तो ये इस गिवन क्वेश्चन का आंसर हुआ, जो कि हमने विदाउट डायरेक्ट मल्टीप्लिकेशन आइडेंटिटी की मदद से इसको सॉल्व किया है। Is that clear? इसी तरह हम केस नंबर सेकंड को देखें। केस नंबर सेकंड है हमारा 95 इंटू नाइन्टी सिक्स। ओके, अब इसको सॉल्व करने के लिए हम 95 और 96 को लिख सकते हैं। 95 को लिख सकते हैं हम 90 प्लस फाइव, या हम लिख सकते हैं 100 माइनस फाइव। 96 को हम लिख सकते हैं 90 प्लस सिक्स या फिर 100 माइनस फोर। ठीक, जो भी बेटर लगे हम यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं। ठीक है, अब 90 का स्क्वायर कैलकुलेट करूँ, इससे बेटर है कि मैं 100 का ही स्क्वायर कैलकुलेट करूँ, जो कि और आसान होता है। तो मैं 95 को लिख सकता हूँ यहाँ पर 100 माइनस ऑफ फाइव। ओके, और 96 को भी मैं इसको कुछ इस तरह ही लिख दूँ, 100 माइनस ऑफ फोर। तो यहाँ पर अगेन हमारी आइडेंटिटी नंबर फोर्थ बन गई है। एक्स के प्लेस पे हंड्रेड और ए के प्लेस पे है फाइव और बी के प्लेस पे है फोर। तो आइडेंटिटी डायरेक्ट हम अप्लाई करें तो हंड्रेड का स्क्वायर, क्योंकि एक्स स्क्वायर होता है आइडेंटिटी में, तो hundred square plus of x, x के प्लेस पे hundred into a plus b, a है माइनस फाइव, बी है माइनस फोर, तो ये हो गया minus of nine plus of a into b, तो फाइव फोर ज़ा हो गया ट्वेंटी, क्योंकि दोनों ही नेगेटिव के हैं तो रिजल्ट पॉजिटिव का ही आएगा। ओके, अब अगेन हंड्रेड का स्क्वायर हम जानते हैं, यहाँ पे टू ज़ीरो हैं तो टू टू ज़ा हो गया फोर, तो वन के बाद लगा दूंगा मैं यहाँ पर फोर ज़ीरो। ठीक है, माइनस ऑफ हंड्रेड नाइन ज़ा, ये हो गया नाइन हंड्रेड plus of twenty. अब इसको आगे सॉल्व करने के लिए जो पॉजिटिव नंबर है पहले मैं उसको ऐड कर दूं, ठीक है। तो ये लास्ट टू डिजिट्स के अंदर ये ट्वेंटी ऐड हो जाएगा। तो ये हो गया हमारा one zero zero two zero minus of nine hundred, ठीक है। अब सब्ट्रैक्ट करते चलते हैं, पहले यूनिट प्लेस को देखा तो ज़ीरो माइनस ज़ीरो हो गया हमारा ज़ीरो, ठीक है। टू माइनस ज़ीरो आ गया हमारा टू। अब यहाँ पे ज़ीरो माइनस टेन, बट ज़ीरो से टेन सब्ट्रैक्ट नहीं होता तो हमको यहाँ कैरी लेना होगा, तो ये हो गया टेन माइनस नाइन जो कि हो गया वन। अब यहाँ बचा नाइन जो कि एज इट इज़ आ जाएगा क्योंकि ये वन पहले ही कैरी जा चुका है। तो इसका आंसर हो गया one sorry nine one two zero. Is it clear? इसी तरह आपका इसका केस नंबर थर्ड को सॉल्व करते हैं जो कि है one hundred and four into ninety six, ठीक है। अब वन हंड्रेड फोर को हम लिख सकते हैं हंड्रेड प्लस फोर, राइट, और नाइन्टी सिक्स को हम लिख सकते हैं हंड्रेड माइनस ऑफ फोर जो कि हो जाएगा अगेन नाइन्टी सिक्स, ठीक है। तो इस तरह इन नंबर को स्प्लिट करने पर हमको ये ध्यान देना होगा कि आइडेंटिटी अप्लाई हो जाए। बाकी स्प्लिट करके इन नंबर्स को तो हम किसी भी फॉर्म में लिख सकते हैं, बट वो सारे फॉर्म में लिखने से हमारे हमारी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होगी, राइट। अब यहाँ पर ये आइडेंटिटी बन गई है हमारी x plus four into x minus four. तो देखिए x के प्लेस पे हंड्रेड है दोनों ही जगह, और फोर यहाँ पर ए के प्लेस पे ही फोर है और बी के प्लेस पर भी यहाँ पर फोर है। तो यहाँ पर आइडेंटिटी यूज़ होगी x minus x plus y into x minus y की, जो कि होती है x square minus of y square, क्योंकि यहाँ पर जो हमारा ए और बी है ये दोनों ही सेम है तो इसको हम y कंसिडर कर सकते हैं और ये हंड्रेड एक्स के प्लेस पर है, ठीक है। तो हम डायरेक्ट आइडेंटिटी अप्लाई करें जो कि आइडेंटिटी नंबर थ्री है हमारी लिस्ट में। तो एक्स स्क्वायर, तो ये हो गया हमारा हंड्रेड का square minus of y square, y के प्लेस पर है फोर, तो ये हुआ फोर का स्क्वायर, ठीक है। हंड्रेड का स्क्वायर हम जानते हैं हंड्रेड वन के बाद फोर ज़ीरो लगा दो, ठीक, माइनस ऑफ फोर का स्क्वायर हो गया सिक्सटीन। अब इसको सिंपल हमको सब्ट्रैक्ट करना है, तो टेन थाउजेंड में से हमको सिक्सटीन को सब्ट्रैक्ट करना है जो कि हो जाएगा nine thousand nine hundred eighty four. Is it clear? ये हमारा इसका आंसर रहा। क्वेश्चन नंबर थर्ड है हमारा factorise the following using appropriate identities, ठीक है। तो इस क्वेश्चन नंबर थ्री में भी हमारे पास यहाँ थ्री केसेस हैं। अब इनको भी हमको आइडेंटिटी का यूज़ करके ही सॉल्व करना है, तो वन बाय वन हम इसे सॉल्व करते हैं। तो केस नंबर वन है हमारा nine x square plus six x y plus of y square, ठीक है, जो कि है nine x square plus of six x into y plus of y square, ठीक है। अगर हम यहाँ देखें तो हमको यहाँ पर थ्री टर्म्स दिख रहे हैं, यहाँ पर एक्स स्क्वायर भी है, वाई स्क्वायर भी है और एक्स वाई भी है। तो ये जो फॉर्म है वो हमारी आइडेंटिटी ए प्लस बी के होल स्क्वायर की बन रही है, क्योंकि तीनों ही टर्म यहाँ पॉजिटिव हैं, तो इसको हम आइडेंटिटी यूज़ करके लिख सकते हैं A square plus of two A B plus of B square. ठीक है, अब हम इन दोनों को आपस में कंपेयर करें तो ए के प्लेस पर है हमारे पास एक्स, बी के प्लेस पर है वाई। ठीक है, बट यहाँ पर एक्स स्क्वायर के साथ नाइन है, तो मैं इस नाइन को कुछ इस तरह लिख सकता हूँ, three x square okay plus of six को मैं लिख सकता हूँ two into three x, again three two ज़ा सिक्स हो जाएगा, इंटू वाई। ठीक, इन तीनों ही फैक्टर का आपस में मल्टीप्लिकेशन करेंगे तो हमको सिक्स एक्स वाई मिल जाएगा प्लस ऑफ वाई स्क्वायर। ठीक, अब इस ये तीनों टर्म्स और इन तीनों टर्म्स को अगर हम आपस में कंपेयर करें तो ए के प्लेस पे हमको दिख रहा है थ्री एक्स है और बी के प्लेस पर है वाई। ठीक, तो इसको हम आइडेंटिटी की मदद से लिख सकते हैं थ्री एक्स प्लस वाई का whole square. Is it clear? क्योंकि जब हम इसको ओपन करेंगे ए प्लस बी के होल स्क्वायर की आइडेंटिटी से तो हो जाएगा ए स्क्वायर, तो ए का स्क्वायर मतलब थ्री एक्स का स्क्वायर हो गया नाइन एक्स, ये टर्म मिला, plus two times of A B, तो थ्री टू ज़ा six into x into y, तो सिक्स एक्स वाई मिल जाएगा, plus of y square, right. तो इस तरह हमने आइडेंटिटी ए प्लस बी के होल स्क्वायर का यहाँ यूज़ करके इसको हमने कुछ इस फॉर्म में लिख लिया है। ठीक है, और यहाँ पर पावर टू है तो इसको हम फैक्टर फॉर्म में कुछ इस तरह लिख सकते हैं, three x plus y into three x plus y. ठीक है, ये दोनों ही सेम फैक्टर्स हैं। Is it clear? तो हमारी केस नंबर वन को हमने कुछ इस तरह फैक्टराइज कर लिया है। इसी तरह हम केस नंबर टू को देखें तो केस नंबर टू है हमारा four y square minus of four y plus of one. ठीक है, अब इसको भी अगर हम चाहें तो इसको फोर वाई स्क्वायर को लिख सकते हैं टू वाई का होल स्क्वायर माइनस ऑफ फोर को स्प्लिट करके लिख सकते हैं two into two y into one plus of one. Again इसको हम कंपेयर करें हमारी इस आइडेंटिटी से तो ए के प्लेस पे हमको यहाँ दिख रहा है टू वाई है और बी के प्लेस पर है वन, तो हम इसको लिख सकते हैं टू वाई माइनस वन का होल स्क्वायर, क्योंकि यहाँ पर मिडिल जो टर्म है वो नेगेटिव है, तो इसलिए यहाँ पर जो बी है वो हमारा नेगेटिव होगा। ठीक है, और इसको पावर टू को हम इस फैक्टर को कुछ इस फॉर्म में लिख भी लिख सकते हैं, क्योंकि पावर टू है तो इसको रिपीट कर दें, दो बार लिख दें टू वाई माइनस ऑफ वन। तो इस तरह हमने गिवन क्वेश्चन जो केस नंबर सेकंड है उसको भी हमने फैक्टराइज कर दिया है। ठीक है, केस नंबर थर्ड हम देखें तो केस नंबर थर्ड है हमारा x square minus of y square upon hundred. ठीक है, अब हंड्रेड को हम लिख सकते हैं ये तो एज इट इज़ रहा एक्स स्क्वायर, ये हुआ हमारा y अपॉन हंड्रेड को हम लिख सकते हैं टेन, और टेन का स्क्वायर हम जानते हैं जो कि होता है हंड्रेड, तो y अपॉन टेन को मैं इसको होल स्क्वायर इस फॉर्म में लिख सकता हूँ, ठीक है, जो कि आइडेंटिटी बन गई है हमारी A square minus B square की, जो कि होती है A minus B into A plus B, right. तो इसको हम लिख सकते हैं x minus y upon ten into x plus y upon ten. Okay, इन फैक्टर को हम आगे पीछे भी लिख सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं। तो यहाँ पर हमने आइडेंटिटी लगाई है A square minus B square की। Is that clear? अब क्वेश्चन नंबर फोर्थ को सॉल्व करते हैं, जो कि है expand each of the following using suitable identities, ठीक है। और यहाँ पर भी हमको सिक्स केसेस दिए हैं, इनको हमको आइडेंटिटी की मदद से एक्सपेंड करना है, ठीक। तो हम यहाँ देखें तो यहाँ पर हमको थ्री टर्म्स मिल रहे हैं, दिख रहे हैं हर एक क्वेश्चन में, ठीक है। थ्री टर्म्स हैं, उनकी पावर यहाँ पर टू है। तो यहाँ पर जो आइडेंटिटी अप्लाई होगी वो होगी x plus y plus z के होल स्क्वायर की आइडेंटिटी, ठीक है। तो चलिए वन बाय वन हम इस आइडेंटिटी की मदद से इनको सॉल्व करते हैं। तो क्वेश्चन केस नंबर वन है इसमें हमारा x plus two y plus four z का होल स्क्वायर, ठीक है। अब यहाँ पर x two y four z है, जबकि जो आइडेंटिटी है वहाँ पर x y z है। तो यहाँ पर हम कंपेयर करें तो x के प्लेस पे x है, y के प्लेस पे यहाँ पर टू वाई है और z के प्लेस पे फोर जेड। तो कंफ्यूज नहीं होना है, हम इसको एज अ y और इसको हम as a z complete treat करते हुए भी इसको आइडेंटिटी को यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो हम आइडेंटिटी अप्लाई करें जो कि होती है एक्स स्क्वायर, तो यहाँ x के प्लेस पे x ही है, तो यहाँ हमको मिलेगा x square plus of second होता है वाई स्क्वायर, तो y के प्लेस पे हमारे पास है टू वाई, तो टू वाई का स्क्वायर हो जाएगा फोर वाई स्क्वायर। इसी तरह फोर जेड का स्क्वायर हो जाएगा, फोर का स्क्वायर हो गया sixteen z square plus of, ठीक, एक आइडेंटिटी का टू आएगा और बाकी इन टर्म्स के जो कांस्टेंट है उनका आपस में मल्टीप्लिकेशन। तो यहाँ पर जो हमारी फोर्थ टर्म है वो है टू एक्स वाई, तो एक्स वाई ये दोनों टर्म्स है, तो इन दोनों का मल्टीप्लिकेशन किया तो ये हो गया टू एक्स वाई और एक आइडेंटिटी का टू भी मल्टीप्लाई होगा, तो टू टू ज़ा हो गया four x y. Is that clear? इसी तरह टू वाई जेड, वाई और जेड इन दोनों का मल्टीप्लिकेशन किया, फोर टू ज़ा एट वाई जेड और एट में टू का मल्टीप्लिकेशन भी होगा, तो ये हो गया एट टू ज़ा सिक्सटीन वाई जेड। इसी तरह last two z x, z है फोर जेड और एक्स के प्लेस पे एक्स ही है, तो फोर टू ज़ा एट एक्स जेड, तो फोर टू ज़ा हो गया एट एक्स जेड। तो इस तरह हमने हमारे केस नंबर वन को इस आइडेंटिटी की मदद से सॉल्व कर लिया है, ठीक है। केस नंबर टू को हम देखें जो कि है case number two, two x minus y plus z का whole square, two x minus y plus z का होल स्क्वायर, ठीक है। यहाँ पर भी हम आइडेंटिटी अप्लाई करें। अब यहाँ पर देखिए जो मिडिल टर्म है इसका y वाला वो नेगेटिव है, तो y की पावर इवन सॉरी ऑड जहाँ पर भी होगी वो टर्म को हमको सिंपल नेगेटिव कर देना है। तो पहले तो हम इन तीनों टर्म का स्क्वायर करके लिख लें जो कि पॉजिटिव ही होंगे। तो एक्स स्क्वायर, एक्स के प्लस पे टू एक्स, तो ये हो गया four x square plus of y square plus of z square, ठीक है। अब इसके बाद होगा टू एक्स वाई, तो यहाँ पे वाई आ रहा है इसके मल्टीप्लिकेशन में, तो ये नेगेटिव का है तो साइन आएगा यहाँ पर नेगेटिव का, तो टू टू ज़ा फोर एक्स वाई, ठीक है। फिर होता है टू वाई जेड, तो अगेन वाई आया है, नेगेटिव हो जाएगा ये भी टू वाई जेड, ठीक। अब नेक्स्ट जो मल्टीप्लिकेशन है वहाँ पर आता है टू जेड एक्स, अब यहाँ पे वाई नहीं है तो ये पॉजिटिव रहेगा, तो ये हो गया हमारा टू जेड एक्स, तो एक्स यहाँ पे टू एक्स है तो टू टू ज़ा four z x, is that clear. तो इसको भी हमने आइडेंटिटी की मदद से एक्सपेंड कर दिया है। इसका केस नंबर थर्ड है हमारा, जो कि है minus two x plus three y plus two z, ठीक है, minus two x plus three y plus of two z का होल स्क्वायर। पहले तो इन तीनों ही जो टर्म है वो पॉजिटिव होंगे स्क्वायर के साथ, तो टू का स्क्वायर हो गया four x square plus three का square nine y square plus two का स्क्वायर फोर जेड स्क्वायर। इसके बाद आएगा two times of x y, तो यहाँ पर एक्स नेगेटिव का है जबकि वाई पॉजिटिव है, उसकी पावर एक ऑड नंबर है तो ये नेगेटिव का रिजल्ट आएगा, तो माइनस टू थ्री ज़ा सिक्स, टू ज़ा ट्वेल्व एक्स वाई, ओके। फिर वाई जेड, अब ये दोनों पॉजिटिव हैं तो रिजल्ट आएगा हमारा पॉजिटिव, तो थ्री टू ज़ा सिक्स, टू ज़ा ट्वेल्व वाई जेड। फिर अगेन यहाँ एक्स यूज़ हो रहा है जो कि नेगेटिव है तो ये टर्म नेगेटिव की आएगी, तो टू टू ज़ा फोर, टू ज़ा eight z x, is it clear. इसी तरह हम केस नंबर फोर्थ को सॉल्व करें जो कि है three a minus seven b minus of c का होल स्क्वायर। यहाँ पर भी हमने ये आइडेंटिटी अप्लाई की, पहले तो इन तीनों टर्म का स्क्वायर करके हम लिख दें, तो थ्री का स्क्वायर हो गया nine a square plus of seven का square forty nine b square plus of c square, ठीक है। अब उसके बाद सेकेंड टर्म जो कि नेगेटिव है, इन दोनों टर्म का हमको मल्टीप्लिकेशन करना है, साथ साथ टू का भी मल्टीप्लिकेशन करना है इनमें, तो ये हो गया सेवन थ्री ज़ा ट्वेंटी वन, ट्वेंटी वन टू ज़ा फोर्टी टू, ठीक है, तो ये हो गया forty two a b, right. फिर बी सी का, अब जो कि दोनों ही नेगेटिव है तो रिजल्ट आएगा हमारा पॉजिटिव, तो सेवन टू ज़ा हो गया फोर्टीन बी सी, राइट। अब सी का और थ्री ए का मल्टीप्लिकेशन होगा, तो यहाँ सी नेगेटिव है, ये पॉजिटिव है, तो रिजल्ट आएगा हमारा नेगेटिव, तो थ्री टू ज़ा सिक्स सी ए। इस तरह हमने केस नंबर फोर्थ को भी एक्सपेंड कर दिया है, राइट। अब केस नंबर फिफ्थ को हम देखें जो कि है minus two x plus five y minus of three z का होल स्क्वायर। ठीक, तो पहले तो हम इन तीनों ही टर्म का स्क्वायर करके लिखते हैं, तो टू का स्क्वायर हो गया four x square plus five का square twenty five y square plus of three का square nine z square, right. अब इन दोनों टर्म का मल्टीप्लिकेशन होगा टू के साथ, तो यहाँ पर फर्स्ट टर्म नेगेटिव है तो फाइव टू ज़ा टेन, जो कि होगा माइनस का टेन टू ज़ा ट्वेंटी एक्स वाई, राइट। अब इन दोनों टर्म का यहाँ पर जेड नेगेटिव है तो ये भी रिजल्ट नेगेटिव आएगा, फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, टू ज़ा थर्टी वाई जेड, ओके। और लास्ट दोनों ही नेगेटिव है तो रिजल्ट पॉजिटिव होगा, थ्री टू ज़ा सिक्स, टू ज़ा ट्वेल्व एक्स जेड, राइट। तो इस तरह आइडेंटिटी का यूज़ करके हमने इसको भी एक्सपेंड कर लिया है। एंड लास्ट वन है हमारा सिक्स्थ, जो कि है one by four a minus one upon two b plus of one का होल स्क्वायर। ठीक है, इसको भी उसी तरह करना है। पहले इन तीनों टर्म का स्क्वायर करके हम लिख दें तो वन बाई फोर ए का स्क्वायर हो जाएगा one by sixteen a square, ये भी पॉजिटिव होगा, प्लस वन अपॉन टू का स्क्वायर हो गया four b square plus of one का स्क्वायर हो गया हमारा वन। उसके बाद इन दोनों टर्म का हमको मल्टीप्लिकेशन करना है, तो एक पॉजिटिव एक नेगेटिव, तो रिजल्ट होगा नेगेटिव। ये हो गया फोर टू ज़ा एट और एक टू का मल्टीप्लिकेशन होगा तो एट टू से फोर टाइम कैंसिल हो जाएगा, तो बचेगा one upon four a into b. Okay, अब लास्ट टू टर्म का मल्टीप्लिकेशन होगा, रिजल्ट अभी भी नेगेटिव आएगा, टू से टू कैंसिल हो जाएगा तो बचेगा सिर्फ बी। ओके, और लास्ट थर्ड और फर्स्ट टर्म का मल्टीप्लिकेशन होगा, दोनों के दोनों पॉजिटिव हैं, साथ साथ टू का मल्टीप्लिकेशन होगा तो फोर टू से कैंसिल हो जाएगा टू टाइम्स, तो रिजल्ट होगा इसका पॉजिटिव, तो one upon two a. Is that clear? तो इस तरह हमने आइडेंटिटी का यूज़ करके इस क्वेश्चन को भी सॉल्व कर लिया है। अब क्वेश्चन नंबर फिफ्थ को सॉल्व करते हैं, फैक्टराइज, और यहाँ पर भी हमको दो केसेस गिवन है। ठीक है, अब इनको हमको आइडेंटिटी का यूज़ करके इनको फैक्टराइज करना है। ठीक, अगर हम यहाँ देखें तो यहाँ पर x square y square z square मिल रहा है और यहाँ पर x y y z z x, तो कंफर्म है यहाँ पर x plus y plus z के होल स्क्वायर की ही आइडेंटिटी अप्लाई होगी। ठीक है, जो कि हम जानते हैं x plus y plus z का होल स्क्वायर होता है x square plus y square plus z square plus two times of x y plus two times of y z plus two times of z x. ठीक, अब इसी को हमको यहाँ यूज़ करके इसको सॉल्व करना है। तो हमारा केस नंबर वन है, यहाँ पर वन बाय वन हम सॉल्व करते हैं। तो केस नंबर वन है four x square plus of nine y square plus sixteen z square plus of twelve x y minus twenty four y z minus of sixteen x z, okay, minus of sixteen x z, okay. अब देखिए, अब हम इनको कुछ इस फॉर्म में लिख सकते हैं। हम फोर एक्स स्क्वायर को लिख सकते हैं टू एक्स का होल स्क्वायर, Plus of nine y square को हम लिख सकते हैं थ्री वाई का whole square plus of sixteen z z square को हम लिख सकते हैं फोर जेड का होल स्क्वायर प्लस ऑफ, ठीक। अब देखिए हमको x, y और z यहाँ मिल गए हैं। X है टू एक्स, y है थ्री वाई। आप कंफ्यूज मत होइएगा, अगर यहाँ पर हम डिफरेंट वेरिएबल यूज़ करते हैं ए बी सी तो हमको कंफ्यूजन नहीं होता, बट हमको रिप्लेस करना है वैल्यू। X के प्लेस पे टू एक्स, वाई के प्लेस पे थ्री वाई और z के प्लेस पे थ्री जेड, ठीक। अब उसके बाद हम यहाँ देख रहे हैं तो ये दो, ये जो टर्म है हमारी ये पॉजिटिव है, इसका मतलब जो x और y हैं वो दोनों के दोनों हमारे पॉजिटिव ही रहेंगे, ठीक है, दोनों पॉजिटिव होंगे। इसका मतलब मैं x के प्लेस पे तो लिख सकता हूँ टू एक्स इंटू वाई के प्लेस पे हम यूज़ करेंगे थ्री वाई, तो ये हो गया थ्री टू ज़ा सिक्स, क्योंकि यहाँ ट्वेल्व है तो एक टू और साथ में आएगा, तो हम इसको ऐसा लिख लिया two into two x into three y, तो कोई फ़र्क नहीं पड़ा, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर x और y दोनों के दोनों पॉजिटिव है, तभी ये रिजल्ट यहाँ पर पॉजिटिव आ रहा था, ओके। या ये भी हो सकता है कि ये दोनों के दोनों नेगेटिव हो तब भी ये पॉजिटिव आएगा, ठीक है। तो आगे हम साइन को बैलेंस कर सकते हैं, अभी तो हमने यहाँ पॉजिटिव ले लिया है, ठीक। अब उसके बाद आ रहा है हमारे पास माइनस का ट्वेंटी फोर वाई जेड। अभी हमने यहाँ y को पॉजिटिव लिया था बट ये रिजल्ट नेगेटिव का आ रहा है, तो इसका मतलब y तो पॉजिटिव है तो z नेगेटिव होगा, ठीक है। तो यहाँ पर जो ये z है इसको हम नेगेटिव का साइन कंसिडर कर सकते हैं, ठीक है। तो ये इसको हमने मान लिया नेगेटिव। अभी हम और अरेंज कर लेंगे, तो y है तो y के प्लेस पे हमने वैल्यू है थ्री वाई, तो हमने यहाँ लिया थ्री वाई, y के प्लेस पे, और z के प्लेस पे वैल्यू है फोर जेड, तो ये हो गया हमारा फोर जेड, ठीक है। तो फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व और ट्वेल्व टू ज़ा हो जाएगा ट्वेंटी फोर, बट इसका रिजल्ट नेगेटिव है, इसका मतलब यहाँ पे फोर जेड नेगेटिव होगा क्योंकि y यहाँ पॉजिटिव है, इस मल्टीप्लिकेशन से हमने देख लिया था, ठीक है। अब थर्ड टर्म देखें तो यहाँ पर x जो टर्म है वो नेगेटिव है, ठीक है, और क्योंकि यहाँ हम z ले नेगेटिव ले चुके हैं तो x यहाँ पर पॉजिटिव हो जाएगा, तो यहाँ पर आ गया माइनस, x के प्लेस पे हम यूज़ कर रहे हैं टू एक्स इंटू z के प्लेस पे है फोर जेड, ठीक है, ये हो गया फोर टू ज़ा एट और एट टू ज़ा हो गया हमारा सिक्सटीन, तो इस तरह ये टर्म भी बन जाएगी, ठीक। और इस कंप्लीट को हम लिख सकते हैं two x plus three y minus of four z का होल स्क्वायर। हम माइनस फोर जेड क्यों ले रहे हैं, क्योंकि z के कारण ये दोनों ही टर्म नेगेटिव हुई, यहाँ पर z का यूज़ था और यहाँ पर दोनों ही नेगेटिव थी, तो इसलिए यहाँ पर फोर जेड हमारा नेगेटिव होगा। Is that clear? अब इसका केस नंबर सेकंड को सॉल्व करते हैं, जो कि है two x square Two x square plus y square plus eight z square minus of two root two x into y, okay, plus four root two into y z minus of eight x z. ठीक, अब देखें यहाँ पर, तो यहाँ पर भी टोटल सिक्स टर्म है, तो मतलब यही हमको आइडेंटिटी यूज़ करना है। आइडेंटिटी नंबर हमारी फिफ्थ है। अब यहाँ पर माइनस का साइन है तो इन तीनों टर्म्स में से कोई एक जो टर्म होगी वो नेगेटिव की होगी। अगर उसको हम पता करना चाहें तो देखिए इस तरह हम पता लगा सकते हैं। यहाँ पर minus of two x y use हो रहा है, इसका मतलब एक्स और वाई में से कोई एक नेगेटिव है, ये कंफर्म हो गया। तो एक्स नेगेटिव है या वाई नेगेटिव है, दोनों के दोनों नेगेटिव नहीं है और ना ही दोनों के दोनों पॉजिटिव है। ठीक है, अब इसकी इस टर्म को हम देखें तो यहाँ पर वाई जेड जो आ रहा है वो पॉजिटिव है, है ना, इसका मतलब जेड पॉजिटिव है क्योंकि ये रिजल्ट पॉजिटिव है तो वाई भी यहाँ पर पॉजिटिव है, तो ये क्लियर हो गया कि एक्स हमारा नेगेटिव है। अब एक्स नेगेटिव है तो यहाँ पर देख लेते हैं हम एक्स जेड में जेड पॉजिटिव है और एक्स नेगेटिव है, तो इसलिए ये टर्म भी नेगेटिव है, तो कंफर्म है जो हमारा एक्स है वो यहाँ पर नेगेटिव है। तो मैं टू एक्स स्क्वायर को लिख सकता हूँ रूट टू एक्स का होल स्क्वायर। अब क्योंकि ये नेगेटिव है तो मैं यहाँ पर माइनस का साइन भी ले लेता हूँ, तो माइनस रूट टू एक्स का होल स्क्वायर, क्योंकि ये तो पॉजिटिव ही आएगा। ठीक है, प्लस ऑफ वाई स्क्वायर के प्लेस पे है वाई, वाई ही है तो वाई स्क्वायर आया, और एट जेड को हम लिख सकते हैं क्योंकि ये भी पॉजिटिव है तो इसको हम लिख सकते हैं टू रूट टू जेड का होल स्क्वायर। जब इसको सॉल्व करेंगे तो टू का स्क्वायर हो जाएगा फोर, रूट टू का हो जाएगा टू, फोर टू ज़ा हो गया एट, एट जेड स्क्वायर, वही हमको वापस मिलेगा। ठीक, अब इन टर्म्स को हम अरेंज कर लेते हैं। देखिए अब एक्स के प्लेस पे आ गया हमारे पास माइनस रूट टू एक्स, ठीक है, माइनस रूट टू एक्स, यहाँ पे साइन माइनस का है तो हम यहाँ माइनस ले लेते हैं, तो टू तो फॉर्मूले का रहेगा। ओके, एक्स के प्लेस पे हमने लिखा माइनस, या ये माइनस तो बाहर आ चुका है तो यहाँ पर प्लस ही आएगा, root two x into y, y कितना है हमारा वन, ठीक है, वाई का कोफिशिएंट क्या है वन ही है, तो यहाँ पर सिंपल आया गया वाई। तो इनका आप आपस में मल्टीप्लिकेशन करेंगे तो हमको ये टर्म बन जाएगी minus two root two x into y. ठीक है, इसी तरह हम इस टर्म को बैलेंस करें, टर्म पॉजिटिव आने वाली है, ठीक, वाई सिंगल ही है हमारे पास तो वाई आया, जेड के प्लेस पे हमारे पास है टू रूट टू जेड, तो जेड को हमने रिप्लेस किया टू रूट टू जेड से। ठीक है, जब इसको सॉल्व करेंगे तो टू रूट टू जेड ही रहेगा, बट यहाँ हमको चाहिए फोर, तो यहाँ पर एक टू का और मल्टीप्लिकेशन होगा जो कि फॉर्मूले का है। ठीक है, तो ये हो गया हमारा टू टू ज़ा फोर रूट टू वाई जेड, ये बैलेंस हो गया। अब ये टर्म नेगेटिव की है, एक्स के प्लेस में हम यूज़ कर रहे हैं रूट टू एक्स, ठीक है, और जेड के प्लेस पे हम यूज़ कर रहे हैं टू रूट टू जेड, तो ये हो गया टू रूट टू जेड। ठीक, जब हम इसका आपस में मल्टीप्लिकेशन करेंगे तो root two into root two हो जाएगा टू, और टू टू ज़ा हो गया फोर। ठीक, अभी टू कम है तो यहाँ पर आ गया टू, तो फोर टू ज़ा हो गया एट। ठीक, तो हमने इस टर्म को भी बैलेंस कर लिया है, और जब ये टर्म्स बैलेंस हो गई हैं तो हम इसको लिख सकते हैं minus root two x plus y plus of two root two z का whole square. Is that clear? अब हमने इसको भी आइडेंटिटी की मदद से फैक्टराइज कर लिया है। ठीक, अब फैक्टर फॉर्म में एज इट इज़ लिखना चाहें तो हम इनको इसको दो बार लिख लें, तो ये हमारे पास है minus root two x plus y plus two root two z. ठीक, ये एक फैक्टर हो गया और दूसरा फैक्टर हो गया हमारा minus root two x plus y plus two root two z. Simple हमको इसी को रिपीट करके लिख देना, तो ये दोनों फैक्टर बन गए। इसी तरह हम इसको भी रिपीट करके लिख सकते हैं। ठीक है, अब ये टर्म बनाने से पहले भी हम यहाँ समझ सकते हैं कि नेगेटिव टर्म कौन सी होगी। ठीक है, अब देखिए यहाँ पर एक्स और वाई दोनों पॉजिटिव थी, तो यहाँ पर एक्स वाई को हमको पॉजिटिव ले लिया हमने। ठीक, अब क्योंकि वाई पॉजिटिव था तो कंफर्म है जेड नेगेटिव होगा, तो इसलिए यहाँ पे जेड को हमने नेगेटिव बना लिया। Is that clear? अब क्वेश्चन नंबर सिक्स को सॉल्व करते हैं, जो कि है write the following cubes in expanded form. Okay, तो क्वेश्चन नंबर सिक्स में हमको ये फोर केसेस गिवन है और इन चारों केसेस को हमको x प्लस वाई के होल क्यूब की आइडेंटिटी से एक्सपेंड करके लिखना है। ओके, तो यहाँ पर जो आइडेंटिटी यूज़ होगी वो होगी x प्लस वाई के होल क्यूब की, जो कि होती है x cube plus y cube plus three times of x into y into x plus y और x cube plus y cube plus three x square y plus three x three y square into x. ठीक, हम इस आइडेंटिटी का यूज़ करके इन क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे। तो वन बाय वन हम इसे सॉल्व करते हैं। केस नंबर वन है हमारा two x plus one, two x plus one का होल क्यूब। ठीक, इसे हमने गिवन आइडेंटिटी से हमने कंपेयर किया तो एक्स के प्लेस पे है टू एक्स और वाई के प्लेस पे है वन, तो सिंपल हमने वैल्यू पुट की एक्स क्यूब, तो एक्स के प्लेस पे हमारे पास टू एक्स, तो ये हो जाएगा टू एक्स का cube plus of y cube, y के प्लेस पे वन, तो वन का क्यूब हुआ one plus three times of x, x के प्लेस पे two x into y, y के प्लेस पे वैल्यू है वन, ठीक है, इंटू एक्स प्लस वाई, तो एक्स के प्लेस पे टू एक्स प्लस वाई के प्लेस पे वैल्यू है हमारी यहाँ वन। ठीक, आगे से सॉल्व किया, टू एक्स का क्यूब हो जाएगा, टू का क्यूब हो गया eight x cube plus of one plus three two ज़ा six x into two x plus of one. आगे सॉल्व किया तो ये एज इट इज़ रहा हमारा एट एक्स क्यूब। ठीक है, ये कांस्टेंट है, इसको हम बाद में लिख लेंगे, पहले हमने एक्स क्यूब वैल्यू को लिखते हैं, तो सिक्स टू जा हो गया ये हमारा twelve x into x x square plus of six x का मल्टीप्लिकेशन वन के साथ होगा तो सिक्स एक्स, और ये लास्ट हमारा कांस्टेंट रहा वन। ओके, तो इस तरह हमने हमारे जो केस नंबर वन का जो क्यूबिक एक्सप्रेशन था उसको हमने इस गिवन आइडेंटिटी की मदद से एक्सपेंड कर लिया है। Is that clear? इसी तरह हम केस नंबर सेकंड को सॉल्व करते हैं। केस नंबर सेकंड है हमारा two a minus three b का होल क्यूब। ओके, कंपेयर किया तो एक्स के प्लेस पर है टू ए और वाई के प्लेस पे minus three b, simple value put up की तो एक्स का क्यूब तो टू ए का क्यूब, तो ये हो गया हमारा टू ए का क्यूब प्लस ऑफ y cube, y के प्लेस पे माइनस थ्री बी इसका cube plus of three times of x into y, x के प्लेस पे है टू ए और y के प्लेस पर है minus three b into x plus y, x के प्लेस पे है टू ए माइनस वाई के प्लेस पर है थ्री बी। ओके, आगे से सॉल्व किया तो टू का क्यूब हो जाएगा एट ए क्यूब और यहाँ पर क्योंकि इसकी पावर एक ऑड नंबर है तो जो रिजल्ट होगा वो नेगेटिव होगा। थ्री का क्यूब हो गया थ्री थ्री ज़ा नाइन, थ्री ज़ा ट्वेंटी सेवन बी क्यूब। ओके, इन दोनों का मल्टीप्लिकेशन भी नेगेटिव होगा तो थ्री टू ज़ा सिक्स, सिक्स थ्री ज़ा एटीन, तो minus eighteen a b into two a minus of three b. ठीक, आगे इधर भी मल्टीप्लिकेशन किया हमने तो ये टर्म तो एज इट इज़ है हमारी eight a cube minus twenty seven b cube. अब अंदर मल्टीप्लिकेशन होगा, ये नेगेटिव है ये पॉजिटिव, तो ये ओवरऑल आएगा नेगेटिव। ठीक है, एटीन टू ज़ा हो गया thirty six, a into a, a square into b. ठीक, ये माइनस माइनस पॉजिटिव हो जाएगा, एटीन थ्री ज़ा फिफ्टी फोर, फिफ्टी फोर ए और बी इंटू बी हो जाएगा b square. Is that clear? तो इस गिवन एक्सपेंशन को भी हमने x प्लस वाई के होल क्यूब की आइडेंटिटी से एक्सपेंड कर लिया है। Is that clear? अब इसी तरह हम केस नंबर थर्ड को सॉल्व करते हैं। थर्ड है हमारा three by two x plus one का होल क्यूब। ठीक है, कंपेयर किया तो x के प्लेस पे वैल्यू है थ्री बाई टू एक्स और y के प्लेस पे वैल्यू है वन। तो सिंपल हमने ओपन किया क्योंकि दोनों ही पॉजिटिव है तो थ्रू आउट एक्सपेंशन जो होगा इसका पॉजिटिव होगा, तो थ्री बाई टू एक्स का होल क्यूब प्लस ऑफ वन का क्यूब हुआ one plus three times of x into y, तो x के प्लेस पे वैल्यू है हमारे पास three by two x into y के प्लेस पे वैल्यू है one into x plus a, तो ये हो गया three by two x plus of one. Is that clear? आगे सॉल्व किया, थ्री का क्यूब हो गया थ्री थ्री ज़ा नाइन, थ्री ज़ा ट्वेंटी सेवन अपॉन टू का क्यूब हो गया eight into x cube plus one plus of, यहाँ पर अंदर मल्टीप्लिकेशन ये हो क्या हो जाएगा थ्री थ्री ज़ा nine by two x into three by two x plus of one. Okay, अब आगे एक स्टेप में और सॉल्व कर लेते हैं इसको, तो ये हो गया twenty seven by eight x cube. ठीक है, वेरिएबल को पहले ले लेते हैं तो नाइन बाई टू का मल्टीप्लिकेशन थ्री बाई टू से होगा तो नाइन थ्री ज़ा ट्वेंटी सेवन, ये हो गया twenty seven upon two two ज़ा फोर और एक्स इंटू एक्स हो गया x square plus of nine by two x का मल्टीप्लिकेशन वन के साथ होगा तो ये हुआ नाइन बाई टू एक्स और ये हमारा कांस्टेंट प्लस ऑफ वन। ठीक है, तो इस तरह इस क्यूबिक एक्सप्रेशन को भी हमने एक्सपेंड कर लिया है। Is that clear? इसी तरह इसके फोर्थ पार्ट को भी सॉल्व करते हैं जो कि है x minus two by three y का होल क्यूब, ठीक है। अब इसको भी हमने कंपेयर किया तो x के प्लेस पे वैल्यू है x ही है और y के प्लेस पे टू बाई थ्री वाई, तो और यहाँ पर नेगेटिव है तो ये साइन इसमें कुछ नेगेटिव भी होंगे। तो चलिए सॉल्व करते हैं। तो पहला है एक्स क्यूब, तो ये हमको मिल गया x cube plus y cube, तो y के प्लेस पे वैल्यू है two minus two by three y का whole cube, okay, plus of three times of x, x के प्लेस पे है x ही है, इन टू वाई के प्लेस पे है two by three into y, okay, into x plus y, तो x और ये माइनस प्लस माइनस हो जाएगा टू बाई थ्री वाई, ओके। आगे सॉल्व किया तो ये हुआ हमारा एक्स क्यूब, और यहाँ पर इस कांस्टेंट की पावर ऑड नंबर है तो रिजल्ट नेगेटिव आएगा। टू का क्यूब हो गया एट और थ्री का क्यूब हो गया हमारा twenty seven into y cube, ठीक है। यहाँ पर हमने मल्टीप्लिकेशन किया तो थ्री से थ्री कैंसिल, तो बचा हमारे पास two x y, okay, into x minus two by three y, right. आगे और सॉल्व किया इसे, x cube minus eight upon twenty seven into y cube, ठीक, अंदर मल्टीप्लिकेशन हुआ तो ये हो गया हमारा two x square y minus of two two ज़ा फोर, कॉन्स्टेंट हो गया हमारे पास four x y square. Is that clear? तो इस तरह हमने इस क्यूबिक एक्सपेंशन को अगेन गिवन आइडेंटिटी की मदद से एक्सपेंड कर लिया है। सॉरी, यहाँ पे ये टर्म हमारी नेगेटिव थी तो इन दोनों का प्रोडक्ट एक्स वाला ये हमारा नेगेटिव होगा, ठीक है, यहाँ तो ठीक है, ये नेगेटिव होगा हमारा, और इसका प्रोडक्ट ये भी नेगेटिव होगा, और ये वाला प्रोडक्ट हमारा पॉजिटिव हो जाएगा, ठीक है। इस टाइप के क्वेश्चन को सॉल्व करते वक्त हमको माइनस प्लस का बहुत ध्यान रखना है, अदरवाइज हमारा आंसर ही डिफरेंट हो जाएगा जो कि रॉन्ग में काउंट होगा। अब क्वेश्चन नंबर सेवन को सॉल्व करते हैं। Evaluate the following using suitable identities, ठीक है। अब यहाँ पर हमको फोर सॉरी थ्री केसेस गिवन है और यहाँ पर हमको आइडेंटिटी का अप्लाई करके इनको सॉल्व करना है, तो ठीक। तो यहाँ पर 99 की पावर हमारे पास थ्री है, तो केस नंबर वन हम देखें जो कि है 99 टू द होल पावर थ्री, ठीक। और इस 99 को हम लिख सकते हैं, इस 99 को हम लिख सकते हैं 100 माइनस ऑफ वन। अब ऐसा लिखने से हम यहाँ पर एक एक्स प्लस वाई के होल क्यूब की आइडेंटिटी अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। हम जानते हैं एक्स प्लस वाई का होल क्यूब होता है x cube plus of y cube plus three times of x into y into x plus of y, ठीक। अब सिंपल वैल्यू पुटअप करें, एक्स के प्लेस पे हमारे पास हंड्रेड और वाई के प्लेस पे है माइनस वन, ठीक। तो ये हो गया एक्स क्यूब मतलब हंड्रेड का क्यूब plus of y cube मतलब माइनस वन का cube plus of three into x, x के प्लेस पे हंड्रेड इंटू वाई के प्लेस पे है minus of one into x plus y, तो एक्स के प्लेस पे हंड्रेड और माइनस ऑफ वन जो कि हो जाएगा नाइन्टी नाइन। ठीक, आगे सॉल्व किया, हंड्रेड की पावर थ्री, यहाँ नंबर ऑफ ज़ीरो है टू, तो टू थ्री ज़ा हो जाएगा सिक्स, मतलब वन के बाद टोटल ज़ीरो आने वाले हैं six, three four five six, right, minus of one क्योंकि वन माइनस वन की पावर एक ऑड नंबर, तो ये आ गया माइनस वन। ये हो गया हंड्रेड थ्री ज़ा थ्री हंड्रेड नेगेटिव का, और थ्री हंड्रेड इंटू नाइन्टी नाइन हो जाएगा हमारे पास नाइन्टी नाइन थ्री ज़ा होता है टू नाइन्टी सेवन और ये दो ज़ीरो। ठीक है, अब यहाँ दोनों पहले नेगेटिव को हम आपस में ऐड कर लें, तो ये हमने एज इट इज़ लिखा, ठीक है, और इसमें वन ऐड करने पे रिजल्ट तो नेगेटिव ही होगा, ये हो गया टू नाइन सेवन ज़ीरो वन। अब इन दोनों नंबर को हम सब्ट्रैक्ट कर देते हैं, तो यहाँ पर है ज़ीरो और यहाँ पर है वन, तो ज़ीरो माइनस वन नहीं होगा, कैरी ओवर लिया तो टेन में से वन गया तो बचा नाइन। ठीक है, अब यहाँ पर है नाइन, यहाँ पर भी नाइन माइनस ज़ीरो अगेन आ गया नाइन, यहाँ पर भी नाइन है, नाइन माइनस सेवन तो बचा टू, यहाँ पर अगेन नाइन है, नाइन माइनस नाइन ये हो गया ज़ीरो, और यहाँ पर भी नाइन है, नाइन में से टू को सब्ट्रैक्ट करेंगे तो बचेगा सेवन और एट लास्ट बचा नाइन। Is that clear? तो इस तरह इसका ये आंसर रहा। ओके, इसी तरह केस नंबर सेकंड को सॉल्व करते हैं जो कि है one zero two hundred and two to the whole power three. इसको हम लिख सकते हैं हंड्रेड प्लस ऑफ टू का होल क्यूब। ठीक, इसको ओपन किया हमने एक्स प्लस वाई के होल क्यूब की आइडेंटिटी से, तो एक्स क्यूब तो हंड्रेड का cube, right, plus of y cube, y cube मतलब टू का cube, plus of three times of x into y, x है हंड्रेड, वाई है two into x plus y, तो हंड्रेड एंड टू हमको वापस मिल जाएगा, सॉरी यहाँ पर आएगा टू। ठीक है, अब इसको सॉल्व किया, हंड्रेड का क्यूब हो गया हमारे पास वन, उसके बाद six zero three four five six plus two का क्यूब हो गया एट, हंड्रेड थ्री ज़ा हो गया हमारा थ्री हंड्रेड, थ्री हंड्रेड टू ज़ा six hundred, right, six hundred into one zero two, तो ये नंबर हम लिख लेते हैं, बड़ा है इसलिए six hundred into one zero two. Okay, अब आगे सॉल्व करते हैं। हम इस नंबर में एट को पहले ऐड कर देते हैं, तो ये हो गया one zero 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 और इस ज़ीरो के साथ एट एट ऐड हो गया तो ये हो गया एट प्लस ऑफ। ठीक है, अब यहाँ पर हम वन ज़ीरो टू को हंड्रेड प्लस टू ही लिख लेते हैं, हमारा मल्टीप्लिकेशन आसान हो जाएगा। ठीक है, हंड्रेड प्लस टू लिखने से क्या हुआ, six hundred into zero zero, six hundred into zero zero, six hundred one ज़ा सिक्स हंड्रेड, तो ये हो जाएगा सिक्स हंड्रेड के बाद दो ज़ीरो लगा दिए, ठीक है। सिक्स हंड्रेड टू ज़ा हो गया हमारा ट्वेल्व हंड्रेड, ठीक। अब इन नंबर को हम आपस में ऐड कर देते हैं। तो पहले यूनिट डिजिट्स देखिए हम, zero plus zero zero, zero plus eight, तो ये आ गया हमारे पास एट। फिर tens digit zero plus zero zero plus zero, तो ये भी हो गया, ये आ गया हमारा ज़ीरो। इसके बाद two plus zero two, two plus zero two, तो ये आ गया टू। फिर next one plus zero one plus zero one, okay. अब ये नंबर कंप्लीट ऐड हो चुका है। अब यहाँ पर आ गए हम सिक्स प्लस ज़ीरो सिक्स और at last ten as it is रहा। तो ये इस गिवन नंबर का आंसर रहा, ओके। इसी तरह इसका हम केस नंबर थर्ड को भी सॉल्व करते हैं। तो केस नंबर थर्ड है हमारा नाइन नाइन्टी एट का होल क्यूब, ठीक है। अब अगेन हम नाइन नाइन्टी एट को क्या लिख सकते हैं, हम नाइन नाइन्टी एट को लिख सकते हैं one thousand minus of two, okay, क्योंकि हम यहाँ पर फिर ईजिली आइडेंटिटी को अप्लाई कर सकते हैं। अब यहाँ पर हमने x प्लस वाई के होल क्यूब की आइडेंटिटी अप्लाई की, तो वो होगी एक्स क्यूब मतलब वन थाउजेंड का cube plus of y cube, y के प्लेस पे माइनस टू, माइनस टू का cube plus of three into x, x के प्लेस पे वन थाउजेंड इंटू वाई, वाई के प्लेस पे minus of two into x plus y, तो वन थाउजेंड माइन ये प्लस माइनस माइनस हो जाएगा टू, ओके। अब इसको आगे सॉल्व किया, वन थाउजेंड का क्यूब कितना हो जाएगा, ज़ीरो हमारे पास थ्री है तो थ्री थ्री ज़ा नाइन, तो वन के बाद नाइन ज़ीरो हमको यूज़ करना है, one two three four five six seven eight nine, okay. और माइनस टू का क्यूब हो जाएगा एट, और ये भी नेगेटिव हो जाएगा, three into one thousand three thousand, three thousand two ज़ा हो गया six thousand, minus of six thousand, ठीक है, into one thousand minus of two. अब इसको आगे सॉल्व करते हैं हम, तो ये हमने नंबर अभी एज इट इज़ ही रहने दिया, ठीक है, three four five six seven eight nine minus of eight, ठीक है। अब सिक्स थाउजेंड का मल्टीप्लिकेशन वन थाउजेंड के साथ होगा, तो ये कितना हो जाएगा, six thousand into one thousand, six के बाद टोटल सिक्स सिक्स ज़ीरो लगा दो, minus of six, one two three four five six, right. और सिक्स थाउजेंड टू ज़ा हो गया, minus minus plus six two ज़ा ट्वेल्व थाउजेंड, ट्वेल्व थाउजेंड, ओके। अब जो पॉजिटिव नंबर है पहले हम उसको आपस में ऐड कर दें, तो फर्स्ट और लास्ट दोनों पॉजिटिव हैं, इनको हम ऐड कर लेते हैं। तो यहाँ पर थ्री ज़ीरो से ये थ्री ज़ीरो को हमने ऐड किया, तो आएगा ज़ीरो ही, ठीक है। तो ये आ गया ज़ीरो ज़ीरो ज़ीरो। अब नेक्स्ट टू ज़ीरो से ऐड हुआ है ट्वेल्व, तो यहाँ आ गया हमारे पास ट्वेल्व इन टू ज़ीरो के साथ ऐड करने पर, और ये नंबर वापस एज इट इज़ आ गया। तो वन के बाद four zero, one two three four, okay, minus of इन दोनों को भी हम ऐड कर दें तो ये हो गया हमारे पास six, one two three four five, और लास्ट ज़ीरो के साथ एट ऐड होगा तो ये हो जाएगा एट। अब इन दोनों को हम आपस में सेपरेट कर देते हैं, तो यहाँ पर ज़ीरो माइनस एट नहीं होगा तो टेन माइनस एट बचा हमारे पास टू, ठीक। यहाँ पर आ गया हमारे पास नाइन, नाइन माइनस ज़ीरो तो बचा नाइन, अगेन यहाँ पर है नाइन, नाइन माइनस ज़ीरो नाइन, ठीक है। यहाँ पर है वन, वन माइनस ज़ीरो बचा वन, ये है हमारा वन माइनस ज़ीरो तो अगेन हमारे पास बचा वन, ठीक है। ज़ीरो माइनस ज़ीरो तो हो गया यहाँ पर भी ज़ीरो, ज़ीरो माइनस सिक्स नहीं हो सकता तो टेन माइनस सिक्स बचा हो गया यहाँ पर फोर, ठीक। अब यहाँ पर आ गया हमारे पास नाइन, तो ये हुआ नाइन और यहाँ पर ही बचा सिर्फ नाइन, तो हमारा आंसर हो गया nine nine four zero one one nine nine two, okay. इसे आप नोट कर लीजिए। अब क्वेश्चन नंबर एट सॉल्व करते हैं, जो कि है factorise each of the following, ठीक। अब यहाँ पर हमारे पास टोटल फाइव केसेस हैं, इन सबको हमको फैक्टराइज करना है, ठीक। अब यहाँ पर हम सारे केसेस में देखें तो जो वेरिएबल है उसकी हाईएस्ट पावर हमको यहाँ थ्री दिख रही है, ठीक है। और वेरिएबल की हाईएस्ट पावर थ्री हमको x प्लस वाई के होल क्यूब के फॉर्मूले में ही मिलती है। तो ओवरऑल ये क्लियर है कि इन क्वेश्चंस में हमको x प्लस वाई के होल क्यूब की आइडेंटिटी को अप्लाई करना होगा, जो कि हमें पता है, ठीक है। अब इस आइडेंटिटी का यूज़ करके हम इनको सॉल्व करते हैं, तो one by one. Case number one है हमारा eight a cube plus b cube plus twelve a square b plus of six a b square, ठीक। अब इन टर्म्स को हम हमारी आइडेंटिटी के फॉर्म में कन्वर्ट करते हैं। हम एट ई एट ए क्यूब को लिख सकते हैं टू ए का whole cube plus of b cube, ठीक। और इन दोनों ही टर्म से हम सिक्स ए बी कॉमन ले सकते हैं, तो हम कॉमन ले लें सिक्स ए बी, तो यहाँ बचेगा हमारे पास सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व, तो टू ए एक बाहर जा गया है तो एक अंदर ए बचेगा, तो two a plus six a b, तो यहाँ बचा सिर्फ बी, ठीक है। अब आगे से सॉल्व किया, टू ए का whole cube plus of b cube plus of six को हम लिख सकते हैं थ्री इंटू टू जो कि हो जाएगा सिक्स, और टू को हम ए के साथ ले लेते हैं तो ये हो गया six sorry two a into b into two a plus of b, ठीक। अब फॉर्मूले से हम कंपेयर करें तो ये वैल्यू हो गई हमारी x और b के प्लेस पे आ गया y, यहाँ पर भी टू ए क्योंकि हम x ले चुके हैं तो ये आ गया हमारा x, ये हो गया हमारा y, इसी तरह ये x और ये y, ठीक। तो इस कंप्लीट एक्सप्रेशन को हम लिख सकते हैं टू ए प्लस बी का होल क्यूब, क्योंकि जब हम इसे ओपन करेंगे तो इसका एक्सपेंशन में हमको यही टर्म्स मिलेंगी। Is that clear? इसी तरह हम केस नंबर सेकंड को सॉल्व करते हैं। केस नंबर सेकंड है हमारा eight a cube minus b cube minus twelve a square b plus six a b square. बिल्कुल इसी तरह ही सॉल्व करना है हमको, ठीक है। अब एट ए क्यूब को भी हम लिख सकते हैं टू, टू ए का होल क्यूब, ठीक है। एट ए क्यूब को हम लिख सकते हैं टू ए का होल क्यूब, ठीक है, प्लस ऑफ माइनस बी का क्यूब, क्योंकि इसको ओपन करेंगे तो माइनस बी क्यूब ही मिलेगा। और इन दोनों ही टर्म से हम कॉमन ले लेते हैं माइनस सिक्स ए बी। अगर हमने कॉमन लिया तो यहाँ पे बचेगा टू ए और इधर बचेगा माइनस ऑफ बी, ठीक है। अब आगे सॉल्व करते हैं तो ये हो गया हमारा टू ए का whole cube plus of minus b का होल क्यूब माइनस, ठीक है, यह फॉर्मूले की टर्म में हमको बनाना है तो हम यहाँ ले लें प्लस, इसको हम लिख सकते हैं सिक्स को three into two a into minus of b, क्योंकि हम बी को नेगेटिव बन रहा है यहाँ पर, into two a minus of b, ठीक। अब जब हम इसको ओपन करेंगे तो यही टर्म्स हमको मिलेंगी, ठीक। तो यहाँ पर अगेन x के प्लेस पे हो गया है टू ए और y के प्लेस पे आ गया है माइनस ऑफ बी, तो इसको हम लिख सकते हैं टू ए माइनस बी का whole cube. Is it clear? इसी तरह केस नंबर थर्ड को सॉल्व करते हैं, जो कि है केस नंबर थर्ड हमारा twenty seven twenty seven minus one twenty five a cube, okay, minus one thirty five a plus of two twenty five a square, ठीक। तो इन दोनों ही टर्म से हम कॉमन ले सकते हैं, ठीक, और इन दोनों को हम क्यूब फॉर्म में लिख सकते हैं। तो देखिए ट्वेंटी सेवन को हम लिख सकते हैं थ्री का क्यूब, ठीक है, थ्री का क्यूब हो जाएगा ट्वेंटी सेवन माइनस ऑफ, या इसे हम प्लस ले लें क्योंकि इस आइडेंटिटी के फॉर्म में कन्वर्ट करना है, ट्वेंटी फाइव को लिख सकते हैं हम माइनस फाइव ए का होल क्यूब, ठीक, क्योंकि माइनस फाइव का क्यूब हो जाएगा माइनस वन ट्वेंटी फाइव, तो ये प्लस माइनस माइनस हो जाएगा। और इन दोनों ही टर्म से हम कॉमन ले सकते हैं माइनस फोर्टी फाइव ए, ठीक है। तो हमने कॉमन लिया है यहाँ पर माइनस फोर्टी फाइव ए कॉमन लिया, ठीक। तो ये टर्म हो जाएगी पॉजिटिव, फोर्टी फाइव ए कॉमन जा चुका है तो अंदर बचेगा सिर्फ थ्री, क्योंकि थ्री इंटू फोर्टी फाइव होता है वन थर्टी फाइव, ये टर्म हो जाएगी नेगेटिव, और फोर्टी फाइव फाइव ज़ा होता है टू ट्वेंटी फाइव, तो यहाँ पर बचा हमारे पास फाइव ए, ओके, अब देखिए यहाँ पर हम प्लस माइनस को हम बैलेंस कर लेते हैं थोड़ा पहले। तो ये हो गया हमारे पास थ्री का cube plus of minus five a का होल क्यूब, ठीक। तो y के प्लेस पे आया हमारे पास माइनस फाइव। तो इसी तरह हम यहाँ पर इसको भी लिख सकते हैं फोर्टी फाइव को ब्रेक करके फॉर्मूले के अकॉर्डिंग। तो यहाँ पर हमने फॉर्मूले में बनाया थ्री इंटू थ्री ए वाला, मतलब x के प्लेस पे थ्री, और इसका मल्टीप्लिकेशन थ्री थ्री ज़ा नाइन, नाइन फाइव ज़ा होता है फोर्टी फाइव। तो यहाँ पर मैं लिख सकता हूँ माइनस फाइव ए, ठीक है, क्योंकि थ्री थ्री ज़ा नाइन, नाइन फाइव ज़ा फोर्टी फाइव ए, यही टर्म हमको मिलेगी, into three minus five a, या इसको मैं three plus minus five a भी लिख सकता हूँ फॉर्मूले को बनाने के लिए। तो अब हम इसको आइडेंटिटी से कंपेयर करें तो x के प्लेस पे है थ्री और y के प्लेस पे है माइनस फाइव ए, तो पुट कर दें तो ये हो गया थ्री माइनस फाइव ए का होल क्यूब, ठीक। और इसी का एक्सपेंशन जब हम करेंगे तो हमको वापस ये मिल जाएगा। ओके, और इन सभी को हमको फैक्टर फॉर्म में लिखना था तो इनको हम ऐसा भी लिख सकते हैं। इसका थ्री माइनस फाइव ए का होल क्यूब है तो इस पूरे फैक्टर को हम थ्री टाइम्स लिख सकते हैं, three minus five a into three minus five a into three minus five a, ठीक है। इसी तरह हम इनको भी फैक्टर फॉर्म में लिख सकते हैं, इसका आंसर हो जाएगा, इसको भी थ्री टाइम्स लिख लें हम, तो ये हो गया two a plus b into two a plus b into two a plus of b, right. इसी तरह हम इसको भी फैक्टर फॉर्म में लिख सकते हैं, जो कि है two a minus b into two a minus b into two a minus of b. Is it clear? अब इसी तरह हम अपने केस नंबर फोर्थ को भी सॉल्व करते हैं। केस नंबर फोर्थ है हमारा sixty four into a cube minus twenty seven into b cube minus one forty four a square b plus of one hundred and eight a b square, ठीक। अब देखिए यहाँ पर ये दोनों ही टर्म क्यू के हैं तो इनको हम लिख सकते हैं सिक्सटी फोर, मतलब फोर का क्यू होता है सिक्सटी फोर, फोर फोर ज़ा एट, एट एट ज़ा एट फोर ज़ा सिक्सटी फोर, ओके, into a, तो फोर ए का क्यूब बन गया हमारे पास यहाँ। और इसी तरह हम ट्वेंटी सेवन को लिख सकते हैं प्लस माइनस थ्री का क्यूब होगा ट्वेंटी सेवन इंटू बी, तो थ्री बी का क्यूब होगा minus twenty seven b cube, ठीक है। और लास्ट टू टर्म से हम कॉमन ले सकते हैं क्योंकि बी यहाँ नेगेटिव बन रहा है, ओके। तो खैर अभी हम एक काम करते हैं, पहले माइनस थर्टी सिक्स हम कॉमन ले सकते हैं क्योंकि थर्टी सिक्स फोर ज़ा होता है वन फोर्टी फोर और थर्टी सिक्स थ्री ज़ा होता है वन ज़ीरो एट, ओके। तो हमने thirty six a b common लिया, तो यहाँ बचा हमारे पास माइनस बाहर आ चुका है, तो थर्टी सिक्स फोर ज़ा वन फोर्टी फोर, तो फोर ए माइनस ऑफ, ये पॉजिटिव है तो नेगेटिव हो जाएगी, थर्टी सिक्स थ्री ज़ा होता है वन ज़ीरो एट, तो थ्री बी। ओके, ये इस फॉर्म में बनी। हम इसको पहले और अरेंज करते हैं। तो ये है हमारे पास फोर ए का whole cube as it is रहा, प्लस ऑफ थ्री बी का होल क्यूब, ठीक। अब इसे मैं पॉजिटिव बना रहा हूँ क्योंकि बी हमारे पास यहाँ नेगेटिव आ चुका है, ये माइनस थ्री बी का होल क्यूब है, ठीक। तो थर्टी सिक्स को मेरे को थ्री चाहिए, तो यहाँ पर पहले तो मैंने ले लिया थ्री इन टू ए के प्लेस पे हमारे पास फोर ए इन टू बी के प्लेस पे माइनस थ्री बी, ठीक। अब इन तीनों का जब मैं आपस में मल्टीप्लिकेशन करूँगा तो थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व, ट्वेल्व थ्री ज़ा थर्टी सिक्स, जो कि नेगेटिव का आएगा, ठीक है। तो इस पूरे minus thirty six A B को हम इस फॉर्म में लिख सकते हैं और बचा हुआ फॉर्म एज इट इज़ है हमारे पास, ये फोर ए माइनस, या इसको भी प्लस लिख लो, ब्रैकेट के अंदर मैं माइनस थ्री बी ले लेता हूँ, ठीक है। ब्रैकेट के अंदर हमने माइनस थ्री बी ले लिया, तो इससे हमको आइडेंटिटी क्लियर हो जाएगी। तो फोर ए हो गया हमारा एक्स, ठीक है, माइनस एट बी हो गया हमारा वाई, ठीक। तो ये आइडेंटिटी आगे हमारी बन गई है, ठीक। तो इसको हम लिख सकते हैं एक्स प्लस वाई का होल क्यूब, तो एक्स के प्लेस पे फोर ए प्लस वाई के प्लेस पे है माइनस थ्री बी, तो प्लस माइनस माइनस हो जाएगा थ्री बी का whole cube. Is that clear? और इसको जब हम फैक्टर फॉर्म में लिखना चाहें तो इसको हम तीन बार रिपीट करके लिख लें, तो four A minus three B into four A minus three B into four A minus three B. तो इस तरह हमने इसको फैक्टर फॉर्म में भी लिख लिया है। Is that clear? अब इसी तरह लास्ट केस नंबर फिफ्थ को भी हम सॉल्व करते हैं। तो केस नंबर फिफ्थ है हमारा twenty seven p cube minus one upon two hundred sixteen minus nine by two p square plus one by four p, ठीक है। अब देखिए लास्ट टू टर्म से p कॉमन आ सकता है और इन दोनों को हम क्यू फॉर्म में लिख सकते हैं। तो 27 जो कि होता है थ्री का क्यूब, तो इसको मैंने लिखा थ्री पी का होल क्यूब, ठीक है, minus one upon two hundred sixteen, ठीक है, टू हंड्रेड सिक्सटीन जो कि होता है सिक्स का क्यूब, तो मैं इसे वन अपॉन सिक्स का क्यूब लिख सकता हूँ, ठीक है। इसको हमने लिख लिया वन अपॉन सिक्स का होल क्यूब, ओके। आ, हम चाहें तो ये माइनस को माइनस अंदर भी ले सकते हैं, बाहर प्लस ले सकते हैं, जैसे अभी तक हम करते हुए आए, ठीक है। तो कोई बात नहीं, अगर यहाँ पर ना लिखना चाहें तो तो भी चलेगा क्योंकि इसका मतलब वही है, ठीक है। अब लास्ट टू टर्म से हम कॉमन ले रहे हैं, एक तो p, और क्योंकि यहाँ से p चला जाएगा तो इधर आना चाहिए सिक्स, क्योंकि b के प्लेस पे, सॉरी y के प्लेस पे यहाँ पे वन अपॉन सिक्स बच रहा है, ठीक है। तो इसके लिए हम यहाँ से कॉमन लेते हैं थ्री बाय टू, ठीक। तो थ्री बाई टू अगर हम कॉमन लें तो ये आया हमारे पास three by two common minus का, और साथ साथ हम p भी कॉमन ले रहे हैं, तो ये ब्रैकेट पहले मैं हटा दूँ, ओके। और यहाँ पर हमने कॉमन लिया है पी भी, तो यहाँ से थ्री बाई टू तो कॉमन गया, तो यहाँ बचा हमारे पास थ्री थ्री ज़ा नाइन, तो थ्री पी, ठीक।
जो कि हमारा x बन रहा है, और थ्री बाई टू हमने कॉमन लिया तो देखिए यहाँ से एक टू तो बाहर गया है तो अंदर बचेगा एक टू, थ्री यहाँ नहीं है तो थ्री का मल्टीप्लिकेशन डिनोमिनेटर में हो जाएगा, तो ये हो जाएगा थ्री टू ज़ा सिक्स, तो माइनस वन अपॉन सिक्स। ओके, अब इसको हम कंपेयर करें हमारी x माइनस वाई के होल क्यूब की आइडेंटिटी से, तो देखिए y क्योंकि नेगेटिव है तो जहाँ जहाँ y की पावर एक ऑड नंबर होगी वो टर्म नेगेटिव होगा, तो ये टर्म पावर ऑड है तो ये नेगेटिव हुआ, यहाँ पर y की पावर ऑड है तो ये नेगेटिव हुआ, और यहाँ पर y की पावर ऑड है तो ये भी नेगेटिव हुआ। ठीक है, या तो आप इस तरह लिख लें या फिर यहाँ पर इनको प्लस बनाएं और माइनस को अंदर मल्टीप्लिकेशन, माइनस को अंदर लिख लें, जैसे अभी हम प्रीवियस क्वेश्चन में हमने किया है, हम उस तरह भी कर सकते हैं। ठीक, अब यहाँ चलिए इस तरह हमने कर लिया है तो ये क्लियर हो गया, ये हमारा एक्स क्यूब है, फिर आएगा minus y cube minus three x into y into x minus y, जो कि इस फॉर्मूले को फॉलो कर रहा है। तो हम इसको कंप्लीट लिख सकते हैं three p minus one upon six का होल क्यूब। ठीक है, और इसी को हमको अगर फैक्टर फॉर्म में लिखना है तो इसी को हमको तीन बार लिख देना है, तो three p minus one upon six into three p minus one upon six into three p minus one upon six. Is that clear? इस तरह हमने इन पांचों पार्टों को सॉल्व कर लिया है। अब क्वेश्चन नंबर नाइन को सॉल्व करते हैं, वेरीफाई। और यहाँ पर हमको दो केस गिवन है इसके अंदर। अब इन दोनों ही केस को हमको वेरीफाई करना है। इसको वेरीफाई करने के लिए हमको Algebraic Identity का यूज़ लेना है। ठीक है, अब क्योंकि जो केस नंबर वन है हमारा जो कि है x cube plus of y cube is equal to x plus y into x square minus of x y plus of y cube. ठीक है, अब सॉरी वाई स्क्वायर। ठीक, अब यहाँ पर हम Algebraic Identity की मदद से इसको वेरीफाई करेंगे। तो देखिए यहाँ पर x cube y cube use हो रहा है, तो हम जानते हैं x प्लस वाई के होल क्यूब की आइडेंटिटी जो कि होती है x cube plus of y cube plus of three x into y into x plus of y, right. ये हम जानते हैं Algebraic Identity को। ठीक, अब इसको आगे सॉल्व करें तो हमको वैल्यू गिवन है x cube plus y cube की, जो कि ये है। ठीक, तो इसी फॉर्म में हम इसको कन्वर्ट कर लें तो यहाँ से हम एक्स क्यूब वाई क्यूब को यहीं छोड़ते हैं, x cube plus y cube को, और थ्री एक्स वाई को ट्रांसफ़र कर लेते हैं जो कि नेगेटिव का हो जाएगा। तो ये हो गया हमारा एक्स प्लस वाई का whole cube minus of three x into y into x plus y. ठीक, अब इसके बाद हम इन दोनों ही टर्म से एक्स प्लस वाई कॉमन ले सकते हैं। तो हमने कॉमन लिया, एक्स प्लस वाई को कॉमन लेने पर अंदर बचेगा यहाँ पर एक्स प्लस वाई का होल स्क्वायर, और यहाँ से एक्स वाई कॉमन जा चुका है तो बचेगा सिर्फ माइनस थ्री एक्स वाई।
ओके, आगे इसे सॉल्व किया तो x प्लस वाई हमने एज इट इज़ रहने दिया और यहाँ पर x प्लस वाई को हमने अगेन a प्लस बी के होल स्क्वायर की आइडेंटिटी से ओपन किया, तो ये हो जाएगा a के प्लेस पे x, b के प्लेस पे y, तो ये हो गया हमारा x square plus y square plus of two times of x y, और यहाँ पर हमारे पास minus three x y already है। ठीक है, तो ये हो गया हमारे पास x plus y into x square plus y square और टू एक्स वाई में से माइनस थ्री एक्स वाई जाएगा तो बचेगा सिर्फ एक्स वाई। ठीक, और ये जो रिज़ल्ट है ये आया x cube plus of y cube का, जो कि हमको वेरीफाई करना था। हमने इसको सॉल्व करने के लिए हमने Algebraic Identity का यूज़ किया और इसी Algebraic Identity को आगे सॉल्व करते गए तो जो हमारे को यहाँ पर वेरीफाई करने के लिए जो एक इक्वेशन दी थी वही हमको एज इट इज़ मिल गई है। इस तरह x, x cube plus y cube को हम इस फॉर्म में भी लिख सकते हैं। Is that clear? इसी तरह हम इसके केस नंबर सेकंड को सॉल्व करें जो कि है x cube minus y cube is equal to x minus y into x square plus x y plus of y square, और यहाँ पर आइडेंटिटी अप्लाई होगी x माइनस वाई के होल क्यूब की। ठीक है, जो कि होती है x cube minus of y cube minus three x y into x plus sorry x minus of y. ठीक, आप ध्यान रखिएगा क्योंकि y नेगेटिव है तो y की पावर यहाँ पर भी एक ऑड नंबर होगी, वो टर्म नेगेटिव होगा। ठीक, अब इसी को हम आगे सॉल्व करते हैं। हमको वैल्यू निकालनी है x cube minus y cube की, तो हमने x cube minus y cube को एक साइड ले गए और इसको हमने ट्रांसफ़र किया, तो ये हो जाएगा पॉजिटिव का ट्रांसफ़र होके, तो x माइनस वाई का होल क्यूब और ये हो गया plus of three x y into x minus of y. ठीक, अब इन दोनों ही टर्म से हम x माइनस वाई कॉमन ले सकते हैं, तो x माइनस वाई हमने कॉमन लिया तो अंदर बचा हमारे पास x माइनस वाई का होल स्क्वायर, और यहाँ से x माइनस वाई बाहर जा चुका है तो यहाँ बचा सिर्फ plus three x y. Is that clear? अब यहाँ पर हमने a माइनस बी के होल स्क्वायर की आइडेंटिटी अप्लाई की, तो यहाँ पर है हमारे पास x माइनस वाई जो कि एज इट इज़ रखा। ठीक, यहाँ पर a माइनस बी, a के प्लेस पे x, b के प्लेस पे माइनस ऑफ वाई, तो ये हो जाएगा x square plus y square minus two times of x y, और ये टर्म एज इट इज़ रहा प्लस थ्री एक्स वाई। ठीक, आगे सॉल्व किया तो ये हुआ x minus y into x square plus y square और यहाँ पर माइनस टू एक्स है और यहाँ प्लस थ्री वाई, तो ऐड हुआ तो बचेगा सिर्फ प्लस एक्स वाई, ठीक है, जो कि हमको इस क्वेश्चन में गिवन था। तो हम x cube minus y cube को लिख सकते हैं x minus y into x square plus y square plus of x y. Okay, और ये भी एक आइडेंटिटी ही होती है जिसको हमने Video के स्टार्ट में अपनी लिस्ट में लिखा था। तो ये x plus y x cube plus y cube की आइडेंटिटी है और ये x cube minus y cube की आइडेंटिटी है, ठीक है, जो कि बनती है x प्लस वाई के होल क्यूब की आइडेंटिटी। और x प्लस वाई का होल क्यूब का जो ये एक्सपेंशन है ये बाइनोमियल थ्योरम की मदद से किया जाता है, जो कि आप क्लास इलेवेंथ में सीखेंगे। अभी आपको बस इन आइडेंटिटी को लर्न करना है क्योंकि ये कई जगह यूजेस होती हैं और ये बहुत इंपॉर्टेंट आइडेंटिटी है, तो आप इसको लर्न कर लीजिए। क्वेश्चन नंबर टेन है हमारा factorise each of the following, और यहाँ पर भी हमको दो केस गिवन है, तो वन बाय वन हम सॉल्व करते हैं। तो केस नंबर वन है हमारा twenty seven y cube plus of one twenty five z cube, ठीक है। अभी प्रीवियस क्वेश्चन में हमने इस आइडेंटिटी को देखा था, हम एक बार नोट कर लेते हैं x cube plus y cube की आइडेंटिटी, ठीक है, जो कि होती है x plus y into x square minus x y plus of y square. साथ साथ हम x cube minus y cube की भी आइडेंटिटी लिख लेते हैं क्योंकि ये भी यूज़ होगी। ये होती है x minus y into x square plus x y plus of y cube, sorry y square, ठीक है, और जिनको हमने प्रीवियस क्वेश्चन में वेरीफाई भी किया है। तो यहाँ पर हम इस आइडेंटिटी के फॉर्म में कन्वर्ट करना चाहें तो 27 को हम लिख सकते हैं थ्री वाई का होल क्यूब, तो थ्री का क्यूब हो जाएगा ट्वेंटी सेवन इंटू वाई, ठीक है, थ्री का क्यूब हो जाएगा twenty seven into y, right, plus of one twenty five होता है फाइव का क्यूब, फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव फाइव ज़ा वन ट्वेंटी फाइव और जेड इसका होल क्यूब, ठीक है। और हम गिवन आइडेंटिटी का यूज़ करके इसको हम फैक्टर फॉर्म में लिख लेते हैं। तो ये हो गया हमारा x, ये हो गया हमारा y, तो इसे हम लिख सकते हैं x प्लस वाई मतलब three y plus five z into x square मतलब थ्री वाई का स्क्वायर, तो थ्री का स्क्वायर हो जाएगा nine y square minus of x into y, तो x के प्लेस पे थ्री वाई, वाई के प्लेस पे थ्री फाइव जेड, ठीक है, तो फाइव थ्री ज़ा हो गया fifteen y z plus of y square, तो फाइव जेड का स्क्वायर, तो फाइव का square twenty five z square. Is that clear? तो हमने केस नंबर वन को फैक्टर फॉर्म में लिख लिया है। इसी तरह हम केस नंबर सेकंड देखें जो कि है sixty four m cube minus of three forty three n cube, okay. और सिक्सटी फोर को हम लिख सकते हैं फोर का क्यूब, फोर फोर ज़ा सिक्सटीन, सिक्सटीन फोर ज़ा सिक्सटी फोर, तो ये हो जाएगा फोर एम का होल क्यूब minus of और थ्री फोर्टी थ्री को हम लिख सकते हैं सेवन का क्यूब, तो ये हो गया सेवन एन का होल क्यूब। ठीक, अब यहाँ पर हम x cube minus y cube की आइडेंटिटी को अप्लाई कर सकते हैं, जो कि होती है x माइनस वाई, तो x के प्लेस पे four m minus y, y के प्लेस पे seven n into x square, तो x के प्लेस पे फोर एम, फोर का स्क्वायर हो गया sixteen m square plus of x into y, तो सेवन फोर ज़ा twenty eight m n plus of y square, तो y है सेवन एन, तो सेवन का स्क्वायर हो गया फोर्टी नाइन एन स्क्वायर। तो इस तरह हमने x cube minus y cube की आइडेंटिटी से इस गिवन पार्ट नंबर जो केस नंबर सेकंड था इसको भी हमने फैक्टराइज कर लिया है। तो इसके ये दोनों फैक्टर्स रहे। Is that clear? अब क्वेश्चन नंबर इलेवन को सॉल्व करते हैं, जो कि है factorise twenty seven x cube plus y cube plus z cube minus three time sorry minus nine times of x y z. ठीक है, अब यहाँ पर हमको आइडेंटिटी अप्लाई करना होगी x cube plus y cube plus z cube minus three x y z की। ठीक है, इस आइडेंटिटी को भी हमने अपनी लिस्ट में लिखा था। ठीक, अब इसको सॉल्व करते हैं इस आइडेंटिटी की मदद से। तो देखिए ट्वेंटी सेवन को हम लिख सकते हैं थ्री का क्यूब, तो थ्री का क्यूब हो जाएगा ट्वेंटी सेवन एक्स, तो थ्री एक्स का होल क्यूब। ठीक है, प्लस ऑफ वाई क्यूब हमने एज इट इज़ रहने दिया, प्लस ऑफ जेड क्यूब भी हमने एज इट इज़ रहने दिया, माइनस ऑफ नाइन को लिख सकता हूँ मैं थ्री इन टू, क्योंकि हमने एक्स के प्लेस पे ले लिया है थ्री एक्स, तो ये हो जाएगा थ्री थ्री ज़ा नाइन, राइट, और वाई के प्लेस पे वाई, जेड के प्लेस पे है जेड। तो ये जो आइडेंटिटी हमारी बन गई है वो x cube plus y cube plus z cube minus three x y z की बन गई है। ठीक, तो इसको हम लिख सकते हैं x plus y plus z, तो एक्स के प्लेस पे है थ्री एक्स प्लस वाई के प्लेस पे वाई ही है, प्लस जेड के प्लेस पे जेड ही है, इन टू एक्स स्क्वायर, तो एक्स के प्लेस पे रहे थ्री एक्स, तो थ्री एक्स का स्क्वायर हो जाएगा nine x square plus y square plus z square minus of x into y, तो इन दोनों का मल्टीप्लिकेशन, तो ये हो जाएगा हमारा three x y minus of y z, तो वाई जेड के प्लेस से वाई जेड ही है तो वाई जेड ही रहेगा, minus of z x, x के प्लेस पे थ्री एक्स और ये जेड, तो ये हो गया हमारे पास थ्री एक्स जेड। ओके, तो इस तरह हमने गिवन क्वेश्चन को इस Algebraic Identity के मदद से फैक्टराइज कर लिया है। ये इसके दोनों फैक्टर रहे। Is that clear? अब क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व को सॉल्व करते हैं। Verify that x cube plus y cube plus z cube minus three x y z is equal to one upon two x plus y plus z into x minus y का whole square plus y minus z का whole square plus z minus x का होल स्क्वायर। ठीक है, ये भी प्रीवियस आइडेंटिटी की मदद से ही सॉल्व होगा। तो देखिए हम आ, इसको सॉल्व करने के लिए इसका हम लेफ्ट हैंड साइड लेके चलें, तो एल एच एस है हमारे पास इसका एल एच एस जो कि है x cube plus y cube plus z cube minus three x y z, और इसकी आइडेंटिटी को हम लिख सकते हैं x plus y plus z into x square plus y square plus z square minus x y minus y z minus z x. ठीक, ये हमारी Algebraic Identity होती है। ठीक है, अब इसको प्रूफ करने के लिए हमको यहाँ पर वन अपॉन टू दिख रहा है। ठीक है, तो वन अपॉन टू लाने के लिए हम वन टू का मल्टीप्लिकेशन और टू का डिवाइड कर देते हैं। तो हमने वन अपॉन टू का डिवाइड किया, ये एज इट इज़ रहने दिया हमने। ठीक है, और टू का हमने अंदर मल्टीप्लिकेशन कर देता हूँ इस पूरे टर्म्स के साथ, क्योंकि कॉमन लेने पे टू से टू कैंसिल हो जाएगा। तो ये हो जाएगा हमारा two x square plus two y square plus two z square minus two x y minus two y z minus two z x. ठीक है, अब इससे होगा क्या, हम यहाँ पर एक अगेन आइडेंटिटी के फॉर्म में इसको कन्वर्ट कर सकेंगे। तो one upon two as it is रहा, x plus y plus z भी एज इट इज़ रहा। ठीक है, अब हमने यहाँ एक्स स्क्वायर को हम लिख सकते हैं x in x square plus x square. ठीक है, तो लिख लेते हैं एक्स स्क्वायर को हमने लिखा x square plus x square. इसी तरह हमने वाई स्क्वायर को लिखा y square plus y square, और जेड स्क्वायर को लिखा z square plus z square. ठीक, minus two x y minus two y z minus two z x को एज इट इज़ रहने दिया। ठीक, अब हम पेयरिंग कर लेते हैं। हम कौन कौन से टर्म को ले रहे हैं, हम यहाँ पर टर्म यूज़ कर रहे हैं x square plus y square और एक्स वाई के साथ हमने ये ले लेते हैं एक्स वाई। ठीक, तो इन तीनों ही टर्म को एक साथ लिख लें, तो हम इन तीनों टर्म से लिख सकते हैं एक्स माइनस वाई का होल स्क्वायर। उसके बाद हम एक्स स्क्वायर जेड स्क्वायर के साथ ले सकते हैं एक्स जेड है तो यहाँ पर एक्स जेड, ये तीनों टर्म को हम लिख सकते हैं, उन तीनों टर्म को हम लिख सकते हैं एक्स माइनस जेड का होल स्क्वायर। ठीक है, और रिमेनिंग जो हमारा बच रहा है y, y square z square और इसके साथ हम ले सकते हैं माइनस टू जेड, तो इसको कंप्लीट को हम लिख सकते हैं वाई माइनस जेड का होल स्क्वायर। ठीक है, तो हम लिख लेते हैं इसको भी। तो ये हमने ऑलरेडी से रहने दिया, तो one upon two x plus y plus z. Okay, तो पहले हमने एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर और माइनस टू एक्स वाई को साथ में लिखेंगे और इनको हम आइडेंटिटी के फॉर्म में लिख सकते हैं एक्स माइनस वाई का होल स्क्वायर। ठीक है, इसके बाद हम वाई स्क्वायर और इसके बाद हम एक्स स्क्वायर और जेड स्क्वायर को साथ में ले रहे हैं, तो इसके साथ हमको एक्स जेड ये वाला टर्म साथ लेना होगा, तो इसको भी हम मिलाकर लिख सकते हैं एक्स माइनस जेड का होल स्क्वायर। ठीक है, और बचे हुए term y square z square के साथ हमने लिया वाई जेड, तो इसको हम लिख सकते हैं वाई माइनस जेड का होल स्क्वायर। ठीक है, जो कि हमें प्रूफ करना था, यही हमारा आर एच एस है। Is that clear? तो हमने Algebraic Identity की मदद से भी इसको वेरीफाई कर लिया है। ओके, क्वेश्चन नंबर 13 को सॉल्व करते हैं, जो कि है if x plus y plus z is equal to zero तो show that x cube plus y cube plus z cube is equal to three x y z. ठीक है, बहुत ही आसान है, हम जानते हैं हमारी Algebraic Identity को, जो कि होती है x cube plus y cube plus z cube minus three x y z is equal to x plus y plus z into x square plus y square plus z square minus x y minus y z minus of z x. ठीक, अब यहाँ पर हमको इस क्वेश्चन में गिवन है कि x plus y plus z is equal to है जीरो, तो हमने यहाँ पर x plus y plus z को रिप्लेस कर देंगे ज़ीरो से, तो इस ज़ीरो का मल्टीप्लिकेशन इस कंप्लीट फैक्टर के साथ होगा। ठीक है, क्योंकि ज़ीरो का मल्टीप्लिकेशन हो रहा है तो ये फैक्टर भी ज़ीरो ही हो जाएगा। तो हमारे पास सिर्फ बचेगा x cube plus y cube plus z cube minus three x y z is equal to zero. ठीक, और minus three x y z को अगर हम राइट हैंड साइड ट्रांसफ़र कर दें तो हमारे पास बचा x cube plus y cube plus z cube is equal to three x y z, जो कि हमको वेरीफाई करना था। ठीक है, बहुत ही आसान क्वेश्चन था ये तो। अब क्वेश्चन नंबर 14 को सॉल्व करते हैं। Without actually calculating the cube find the value of each of the following. ठीक, अब हमको यहाँ पर बिना क्यूब को सॉल्व किए इनकी वैल्यू हमको बतानी है। अगर यहाँ हम इस क्वेश्चन पर ध्यान दें तो ये क्वेश्चन भी क्वेश्चन नंबर 13 की ही तरह है, क्योंकि हम हमारी Algebraic Identity को जानते हैं और यहाँ पर अगर इन तीनों का सम ज़ीरो आता है तो रिजल्ट सिर्फ x cube plus y cube plus z cube is equal to बचेगा minus three times of x y z. ठीक, अगर इन तीनों नंबर को हम आपस में ऐड कर दें तो देखिए 12, 7 और 5 को हम आपस में ऐड करें तो 7 प्लस 5 हो जाएगा 12, 12 माइनस 12 इज इक्वल टू 0। तो इसका मतलब यहाँ पर हमको x plus y plus z का जो सम है वो ज़ीरो गिवन है, तो हम डायरेक्टली इनको लिख सकते हैं माइनस ट्वेल्व का क्यूब प्लस सेवन का क्यूब प्लस फाइव का cube is equal to three times of, ठीक है, एक्स है हमारे पास माइनस ट्वेल्व, वाई है सेवन और जेड है हमारे पास फाइव। तो देखिए हमने बिना क्यूब सॉल्व किए इनका मल्टीप्लिकेशन कर लिया है और इन नंबर का मल्टीप्लिकेशन हमारा आंसर होगा। ठीक है, और इन सारे नंबर का हम आपस में मल्टीप्लिकेशन कर देंगे तो हमारा आंसर आएगा माइनस वन टू सिक्स ज़ीरो। तो इस क्वेश्चन को हमने विदाउट इन नंबर का क्यूब किया सॉल्व कर लिया है। ठीक है, तो ये हमारा केस नंबर 1 था और केस नंबर 2 भी बिल्कुल सेम ही है। अगर इन तीनों नंबर को हम आपस में ऐड करें तो देखिए ये प्लस ट्वेंटी एट है, ये माइनस फिफ्टीन है और ये माइनस थर्टीन है, तो फिफ्टीन और थर्टीन हो जाएगा ट्वेंटी एट, ये जो प्लस है और ये नेगेटिव का दोनों सेपरेट होके बचेगा ज़ीरो। तो हम इसको डायरेक्ट लिख सकते हैं ट्वेंटी एट का क्यूब है ना, प्लस माइनस फिफ्टीन का क्यूब प्लस माइनस थर्टीन का cube is equal to three times of x into y into z. तो एक्स है हमारा ट्वेंटी एट और वाई है हमारा माइनस फिफ्टीन और जेड है हमारा माइनस ऑफ थर्टीन, और इन नंबर का प्रोडक्ट हमारा आंसर जो कि होगा one six three eight zero. Is that clear? बहुत ही आसान क्वेश्चन था। अगर क्वेश्चन नंबर थर्टीन क्लियर है तो यहाँ पर हमको समझने में कोई भी प्रॉब्लम नहीं जाएगी। अब क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन को सॉल्व करते हैं जो कि है given possible expression of the length and breadth of each of the following rectangles in which their areas are given. Okay, तो हमको क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन में दो केस गिवन है जिनका हमको एरिया गिवन है, है ना, एरिया हमको गिवन है एक रेक्टेंगल का जो कि हम जानते हैं होता है लेंथ इंटू ब्रेड्थ, ठीक है, बट यहाँ पर जो एरिया गिवन है वो हमको एक क्वाड्रेटिक फॉर्म में है। इसका मतलब लेंथ और ब्रेड्थ दो फैक्टर होंगे, उनका आपस में मल्टीप्लिकेशन करके ये इक्वेशन बनाई गई है। तो हमको इसी को रिवर्स सॉल्व करना है। तो हमको क्वाड्रेटिक इक्वेशन गिवन है और इसको हमको फैक्टराइज करना है, ठीक है। दो फैक्टर इसके होंगे क्योंकि पावर टू है, तो वही दो फैक्टर में से एक होगा हमारी लेंथ और दूसरी होगा हमारा ब्रेड्थ, ठीक है। तो चलिए इनको हम फैक्टराइज करते हैं स्प्लिटिंग द मिडिल टर्म का यूज़ करके। केस नंबर वन को सॉल्व करते हैं जो कि है twenty five a square minus of thirty five a plus of twelve, ठीक। अब हमको यहाँ पर एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन गिवन है, इसको हमको फैक्टराइज करना है और इसके दोनों ही फैक्टर में से एक होगा हमारी लेंथ और दूसरी होगी हमारी ब्रेड्थ, ठीक है। तो इसको फैक्टराइज करने के लिए हम splitting the middle term method का यूज़ करते हैं। तो हमको ऐसे दो नंबर लेके आना चाहिए, आना है जिनका डिफरेंस या जिनका एडिशन होना चाहिए थर्टी फाइव, और उन दोनों नंबर को अगर आपस में हम प्रोडक्ट कर दें तो उनका प्रोडक्ट होना चाहिए ट्वेंटी फाइव इंटू ट्वेल्व के इक्वल, ठीक है। अगर हम ट्वेंटी फाइव इंटू ट्वेल्व करें तो इन दोनों का प्रोडक्ट होगा थ्री हंड्रेड। तो ऐसे दो नंबर्स हमको सोचना है जिनको आपस में मल्टीप्लिकेशन करने पे थ्री हंड्रेड आए और उन दोनों को आपस में ऐड या सब्ट्रैक्ट करने पर हमको थर्टी फाइव मिले, ठीक है। तो वो दो नंबर क्या क्या होंगे? वो दो नंबर होंगे ट्वेंटी और फिफ्टीन, क्योंकि ट्वेंटी इंटू फिफ्टीन हो जाएगा थ्री हंड्रेड और ट्वेंटी प्लस फिफ्टीन हो जाएगा हमारा थर्टी फाइव। बट इनका जब हम आपस में ऐड करेंगे तो रिजल्ट हमको नेगेटिव चाहिए, तो हमको इन दोनों ही नंबर को नेगेटिव बनाना होगा, क्योंकि मल्टीप्लिकेशन में तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। Minus twenty into minus fifteen आ जाएगा प्लस थ्री हंड्रेड और माइनस ट्वेंटी माइनस फिफ्टीन को जब हम आपस में ऐड करेंगे तो आ जाएगा हमारे पास माइनस ऑफ थर्टी फाइव। तो हम थर्टी फाइव को ब्रेक करके लिख सकते हैं minus twenty minus fifteen, okay. तो स्प्लिट कर देते हैं हम मिडिल टर्म को, तो ये हो गया हमारा twenty five a square minus thirty five को हम लिख देते हैं twenty a minus of fifteen a, ठीक है। Twenty minus fifteen minus twenty मिलकर हो जाएगा थर्टी फाइव प्लस ऑफ ट्वेल्व, ठीक। अब फर्स्ट टू टर्म से हम कुछ कॉमन लेते हैं और लास्ट टू टर्म से भी हम कॉमन लेते हैं। तो फर्स्ट टू टर्म से हमने कॉमन लिया फाइव ए, ठीक है, दोनों से ही फाइव ए कॉमन आ जाएगा, तो यहाँ बचेगा फाइव, फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, एक ए बाहर गया तो अंदर एक ए बचेगा, ठीक है, और यहाँ से ए बाहर जा चुका है, ट्वेंटी में से फाइव गया तो फाइव फोर ज़ा होता है ट्वेंटी, तो यहाँ बचा फोर। ओके, इसी तरह लास्ट टू टर्म से हम कॉमन ले सकते हैं माइनस थ्री, जो कि हो जाएगा थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन और ए एज इट इज़ रहेगा क्योंकि ए बाहर नहीं गया, और ट्वेल्व से थ्री बाहर गया तो थ्री फोर ज़ा होता है ट्वेल्व, जो कि नेगेटिव का, क्योंकि ये पॉजिटिव है, माइनस हमने कॉमन लिया है तो अंदर नेगेटिव बनेगा, ठीक है। अब यहाँ पर इन दोनों ही टर्म के ये दोनों फैक्टर सेम हो गए, तो दोनों से ही हम ये फैक्टर को कॉमन ले सकते हैं, जो कि ये five a minus four, five a minus four हमने कॉमन लिया तो यहाँ फर्स्ट टर्म में बचा हमारे पास फाइव ए और सेकेंड टर्म में बचा हमारे पास थ्री। ओके, तो इस तरह हमने इस क्वाड्रेटिक इक्वेशन को फैक्टर फॉर्म में लिख लिया है। अब इन दोनों फैक्टर में से एक फैक्टर होगा हमारी लेंथ और दूसरी होगा हमारा ब्रेड्थ। Is that clear? इसी तरह अब हमारे केस नंबर हम सेकंड को सॉल्व करते हैं, ठीक है। यहाँ पर हमको एरिया गिवन है केस नंबर सेकंड में thirty five y square plus of thirteen y minus of twelve, ठीक। अब अगेन हमको करना क्या है, हमको ऐसे दो नंबर लेकर आना है जिनका मल्टीप्लिकेशन थर्टी फाइव और माइनस ट्वेल्व के इक्वल हो। तो थर्टी फाइव ट्वेल्व ज़ा होता है फोर ट्वेंटी, ठीक है। तो उन दोनों नंबर का मल्टीप्लिकेशन होना चाहिए फोर ट्वेंटी और उन दोनों नंबर को आपस में ऐड और सब्ट्रैक्ट करने पर आना चाहिए हमारे पास प्लस का थर्टीन, ठीक है। यहाँ प्रोडक्ट होना चाहिए माइनस वन फोर ट्वेंटी और उन दोनों को आपस में ऐड सब्ट्रैक्ट करने पे आना चाहिए प्लस थर्टीन। तो वो दो नंबर क्या क्या हो सकते हैं सोचिए, वो दो नंबर होंगे ट्वेंटी एट और फिफ्टीन, क्योंकि ट्वेंटी एट इंटू फिफ्टीन हो जाएगा फोर ट्वेंटी और ट्वेंटी एट में से जब फिफ्टीन को हम सब्ट्रैक्ट कर देंगे तो बचेगा हमारा थर्टीन, ठीक है। इन दोनों का प्रोडक्ट हमको नेगेटिव चाहिए तो हमने फिफ्टीन को हम नेगेटिव कर लेते हैं और ट्वेंटी एट को हम पॉजिटिव बना लेते हैं, ठीक है। तो इन दोनों नंबर का प्रोडक्ट आएगा माइनस फोर ट्वेंटी और इन दोनों को आपस में ऐड कर देंगे तो हमको मिलेगा थर्टीन। Is it clear? तो मिडिल टर्म को हम स्प्लिट कर लेते हैं, थर्टी फाइव वाई स्क्वायर, ठीक है, और थर्टीन वाई को हमने लिखा plus of twenty eight y minus of fifteen y और last one minus of twelve, ठीक। अब फर्स्ट टू टर्म से हम कॉमन ले सकते हैं सेवन वाई, क्योंकि थर्टी फाइव भी सेवन से डिविजिबल है और ट्वेंटी एट भी सेवन से डिविजिबल है, तो हमने सेवन वाई कॉमन लिया तो सेवन फाइव ज़ा होता है थर्टी फाइव, तो यहाँ बचा फाइव वाई और सेवन फोर ज़ा ट्वेंटी एट, तो ये हो जाएगा प्लस फोर, ठीक है। सेवन फोर ज़ा ट्वेंटी एट वाई मिल जाएगा और सेवन फाइव ज़ा थर्टी फाइव वाई स्क्वायर, ठीक। और लास्ट टू टर्म से हम कॉमन ले लेते हैं थ्री माइनस थ्री कॉमन ले लेते हैं, ठीक है। माइनस थ्री हमने कॉमन लिया तो ये हो जाएगा थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन, थ्री वाई और माइनस क्योंकि बाहर जा चुका है तो ये पॉजिटिव हो जाएगा थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व, राइट। इस तरह इन दोनों ही फैक्टर से हम फाइव वाई प्लस फोर को कॉमन ले सकते हैं, तो five y plus four first factor से कॉमन आया तो अंदर बचेगा हमारे पास सेवन वाई ठीक है, और सेकेंड टर्म में बचेगा हमारे पास माइनस ऑफ थ्री। तो इस तरह इस एरिया जो हमको गिवन था thirty five y square plus thirteen y minus twelve को हमने फैक्टराइज कर लिया है और इन दोनों फैक्टर में से एक होगा हमारा लेंथ और दूसरी होगी हमारी ब्रेड्थ, और जिनका मल्टीप्लिकेशन गिवन एरिया हमको वापस मिल जाएगा। ठीक है, क्योंकि हम जानते हैं एरिया ऑफ रेक्टेंगल होता है length into breadth. Is it clear? अब क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन को सॉल्व करते हैं, जो कि है what are the possible expressions of the dimensions of the cuboids whose volume are given below. ठीक है, तो हम जानते हैं कि वॉल्यूम वॉल्यूम ऑफ क्यूबॉइड जो कि होता है length into breadth into height. ठीक है, तो हमको इन गिवन केसेस को थ्री फैक्टर के फॉर्म में कन्वर्ट करना होगा, राइट। तो वन बाय वन हम सॉल्व करते हैं इनको। तो केस नंबर वन है हमारा, हमको वॉल्यूम गिवन है क्यूबॉइड का जो कि है three x square minus of twelve x. ठीक है, अब क्योंकि यहाँ पर दो ही टर्म्स हैं तो इन दोनों ही टर्म से हम थ्री एक्स को कॉमन ले सकते हैं। थ्री एक्स हमने कॉमन लिया तो यहाँ बचेगा हमारे पास एक्स और यहाँ बचा माइनस ऑफ फोर। ओके, और अब यहाँ पर अगर हम देखें तो ये कांस्टेंट एक फैक्टर है, एक्स एक फैक्टर है और एक्स माइनस फोर एक फैक्टर है। तो इसमें थ्री एक्स और एक्स माइनस फोर इस गिवन क्यूबॉइड के लेंथ, ब्रेड्थ और हाइट होंगे। ठीक है, अब इसमें से लेंथ क्या है, ब्रेड्थ क्या है और हाइट क्या है ये हम नहीं बता सकते, पर हम ये ज़रूर कह सकते हैं कि ये इन तीनों का कॉम्बिनेशन, लेंथ, ब्रेड्थ और हाइट का कॉम्बिनेशन इन तीनों फैक्टर से ही बनेगा। ठीक है, तो इस तरह हमने इस गिवन वॉल्यूम को फैक्टर फॉर्म में लिख लिया है। Is that clear? इसी तरह हम केस नंबर सेकंड को सॉल्व करते हैं, जो कि है twelve k y square plus of eight k y minus of twenty k. ठीक है, अब अगेन हम जानते हैं वॉल्यूम ऑफ क्यूबॉइड होता है length into breadth into height, तो यहाँ पर भी हमको तीन फैक्टर बनाना होंगे। ठीक, तो पहले तो हम इन तीनों ही टर्म में देखिए के हमको दिख रहा है तो के कॉमन आ सकता है, साथ साथ यहाँ ट्वेल्व एट ट्वेंटी जो कि फोर से डिविजिबल हैं तो फोर भी कॉमन आ सकता है। तो पहले तो हम यहाँ से फोर के को कॉमन ले लेते हैं। फोर के कॉमन लिया तो यहाँ हमारे पास बचेगा फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व होता है तो थ्री वाई स्क्वायर। ठीक, के बाहर जा चुका है, फोर टू ज़ा होता है एट, तो ये हो गया टू वाई, और के बाहर गया और फोर फोर फाइव ज़ा होता है ट्वेंटी, तो यहाँ बचा हमारे पास फाइव क्योंकि के बाहर गया। ठीक है, तो एक फैक्टर तो हो गया हमारा फोर के, और बाकी के दो जो फैक्टर हैं वो हमको इस क्वाड्रेटिक इक्वेशन से मिलेंगे। तो ये हो गया हमारे पास फोर के इन टू। अब अगेन हमको मिडिल टर्म को स्प्लिट करना है तो हमको ऐसे दो नंबर चाहिए जिनका प्रोडक्ट आना चाहिए थ्री और माइनस फाइव के प्रोडक्ट के इक्वल, मतलब माइनस फाइव थ्री ज़ा हो जाएगा फिफ्टीन, तो उन दोनों नंबर का प्रोडक्ट होना चाहिए फिफ्टीन, और उन दोनों नंबर को हम ऐड या सेपरेट करें तो आना चाहिए प्लस का टू, तो वो दो नंबर होंगे फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, तो फाइव पॉजिटिव होगा और थ्री नेगेटिव होगा, तो इन दोनों का प्रोडक्ट होगा नेगेटिव फिफ्टीन और इन दोनों को ही मैं आपस में जब ऐड कर दूंगा तो बनेगा प्लस ऑफ टू। तो टू वाई को हम लिख सकते हैं three five y minus of three y. तो मिडिल टर्म को हम स्प्लिट करके लिख लेते हैं। तो ये है हमारे पास three y square, two y को हमने लिखा five y minus three y minus of five. Okay, अब इसके बाद फोर के तो बाहर ही है हमारे पास। हम जो हमारा सेकंड फैक्टर है इसमें से फर्स्ट टर्म और सेकंड टर्म से हम थ्री वाई को कॉमन ले सकते हैं। तो यहाँ हमने थ्री वाई को कॉमन लिया तो फर्स्ट टर्म में बचेगा सिर्फ वाई और ये जो थर्ड टर्म है यहाँ बचेगा माइनस ऑफ वन, क्योंकि थ्री वाई कम्प्लीटली बाहर चला जाएगा। इसी तरह हम सेकंड और फोर्थ टर्म से फाइव को कॉमन ले सकते हैं। ठीक है, तो हमने यहाँ से फाइव को कॉमन लिया तो यहाँ बचा हमारे पास सेकंड टर्म में वाई और फोर्थ टर्म में बचा माइनस ऑफ वन। ओके, अब यहाँ पर y minus one, y minus one दोनों ही जगह है तो हमने कॉमन ले, दोनों जगह है तो हमने कॉमन ले लिया, तो ये हो जाएगा फोर के, y minus one common आया तो अंदर बचेगा थ्री वाई प्लस ऑफ फाइव। ठीक है, तो इस तरह हमने गिवन जो हमको क्यूबाइड का वॉल्यूम था उसको भी थ्री फैक्टर के फॉर्म में लिख लिया है। इनमें से कोई एक होगा लेंथ, कोई एक होगा ब्रेड्थ और कोई एक होगा हाइट। Is it clear? और इनका ही आप वापस अगर हम आपस में मल्टीप्लिकेशन कर दें तो वापस हमको यही क्वाड्रेटिक इक्वेशन मिल जाएगी। Is that clear? Note कर लीजिए।